ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स है, ये सब आप यूज कर सकते हो और ये आपके अल्कोहल्स को अल्डिहाइड और अल्डिहाइड टू कार्बोक्सिलिक एसिड्स बना के देते हैं। जैसे देखो मैं एक यूज कर रहा हूँ K two C R two O seven, उसके इथेनॉल के अंदर सोडियम को डालते हैं तो वहाँ पे हाइड्रोजन गैस के ना बहुत तेज बुलबुले निकलते हैं, बहुत तेज। तो होता कैसे, तो इसका एच प्लस आयन रिलीज होता है और ये सोडियम क्या करता है इस Na के साथ में कम। पर एक चैप्टर्स के आपको previous yearquestions के सॉल्यूशंस मिलते हैं ताकि आप उस previous yearquestions को प्रैक्टिस करके मेरे साथ उस चैप्टर्स में महारत हासिल कर सको। तो हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग? आई थिंक आप अपनी लाइफ में बहुत ही मस्त होंगे और A2zpracticals को जरूर वॉच आउट कर रहे होंगे। सो बच्चों मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके लिए क्वेश्चन आंसर सीरीज मतलब previous year question answer series start कर दिया और वो भी चैप्टर वाइज। क्यों, क्यों स्टार्ट किया बच्चा बताओ? तो मैं बच्चा ये सोच रहा था कि आप लोग चैप्टर्स तो पढ़ लेते हो अच्छे से, ठीक है, और ऑर्गेनिक होता है लिटिल बिट ट्रिकी, और ट्रिकी होता है तो जब हम क्वेश्चंस करने बैठते हैं तो हमें वो समझ में नहीं आता, हमें चैप्टर्स अच्छे से आता है लेकिन ट्रिकी क्वेश्चंस की वजह से ऑर्गेनिक हमें थोड़ा सा समझने में हार्ड पड़ता है। लेकिन बच्चा मैंने आपको भरोसा दिलाया कि मैं आपको organic chemistry cut to cut clear करके दूंगा, इसीलिए इस सीरीज को मैंने स्टार्ट किया है। इस सीरीज में आपको मिलता है previous yearquestions, मतलब हर एक चैप्टर्स के आपको previous yearquestions के सॉल्यूशंस मिलते हैं ताकि आप उस previous yearquestions को प्रैक्टिस करके मेरे साथ उस चैप्टर्स में महारत हासिल कर सको। तो चलो बच्चों हम इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं और मजे से पढ़ते हैं इस कंसेप्ट को, इस टॉपिक को, इस चैप्टर्स को, जो कि आपका है चैप्टर नंबर, अ, 11 alcoholphenols and ethers. तो मैं अगर आपको काइंड इंफॉर्मेशन या फिर थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे दूं तो मैंने चैप्टर नंबर 10 हैलोजन डेरिवेटिव्स के सारे प्रीवियस ईयर्स करा दिए, एटलीस्ट, uh, 2024 तक सारे क्वेश्चंस हो गए, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करने वाले अल्कोहल फिनॉल्स के पूरे क्वेश्चंस, मतलब 2013 से लेकर 2024 तक के कितने प्रीवियस ईयर्स में क्वेश्चंस है सबको सॉल्व करेंगे ताकि हमें एग्जाम में ये सब ऑर्गेनिक के लिटिल बिट ट्रिकी क्वेश्चंस को सॉल्व करने में जरा भी डाउट ना आए। तो बच्चों हम चलो दम लगा के इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और मजे से पढ़ते हैं। बेटा अगर आप इस चैप्टर को देख रहे हो तो इस वीडियो को स्किप मत करिएगा, अगर अदरवाइज आप बहुत सारे क्वेश्चंस मिस कर जाओगे। तो जब भी बैठना पेन कॉपी लेके मेरे साथ सॉल्व करना और मजे से करेंगे। ओके चलो हम स्टार्ट करते हैं। आ, ये चैप्टर्स जो कि आपका अल्कोहल फिनॉल्स और ईथर है और सारा प्रीवियस ईयर्स यहाँ पे देखने वाले। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आने जा रहा है बच्चा, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। So this is your first question. यहाँ पे तो क्वेश्चंस का पूरा भंडार लग चुका है। तो बच्चा मैं बता दूं कि यही क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करने वाले, लिटिल बिट मतलब 15 नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चंस है, लेकिन एक मैंने पेज का ऐसा दिया, ये आपको दिख तो नहीं रहा होगा जैसे, लेकिन कुछ ही टाइम बाद ये क्वेश्चंस आपको बहुत ही अच्छे से दिखने लगेंगे। तो चलो हम दम लगा के इस क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन यहाँ पे पढ़ते बच्चा, that is our first question, और ये आया था आपका मार्च 13 में, जो कि 2 मार्क्स का है। How is ethanol prepare from methanal by using Grignard reagents. ऐसी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। अगर आपको आ रहा हो तो सॉल्व करिए, नहीं तो मैं सॉल्व करके दिखा रहा हूं, बिल्कुल आपका ध्यान यहां पे होना चाहिए। तो चलो हम प्रिपेयर करेंगे अपना मीथेनॉल। क्या प्रिपेयर करेंगे बच्चा? मीथेनॉल। मीथेनॉल प्रिपेयर करने के लिए from ethanal by Grignard reagent. तो from, from ethanal, from ethanal, ethanal को आपको यहां पे लिखना है, ये लिख दिया इथेनल, इथेनल मतलब अल्डिहाइड, दैट इज इथेनल। और इथेनल से मुझे बनाना है इथेनॉल। इथेनल से मुझे क्या बनाना है बच्चा? इथेनॉल। देखो ये इथेनॉल्स का फॉर्मूला होता है, यही होता है इथेनॉल का फॉर्मूला, यही है, ठीक है। चलो अब हमारे पास ये है मीथेनॉल, और मीथेनॉल से हमें बनाना है इथेनॉल, अ, मीथेनल। ओके, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये तो मैंने इथेनल बना दिया, मुझे बनाना था मीथेनॉल। ओके चलो देखो यहाँ पे देखो, ये आपका मीथेनॉल, ये आपका क्या बच्चा? मीथेनॉल। मीथेनॉल मतलब एक कार्बन और अल्डिहाइड लगाओ, एक कार्बन और क्या लगाओ? अल्डिहाइड लगाओ, तो दैट इज योर मीथेनल। ये क्या हो जाएगा आपका? मीथेनल, ठीक है। अब इस मीथेनल से हमें बनाना है इथेनॉल और यूज करना है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। तो चलो मैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यूज करता हूं यहाँ पे, तो मैं लूंगा R M G X, R के जगह पे C S three, M G X के जगह पे C L. In the presence of what बच्चा बताओ, बताओ आप ही बताओ, ड्राई ईथर। सर हम यूज करते हैं ड्राई ईथर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट्स में। So what will happen in this reaction, tell me. Okay, यहाँ पे कार्बन आपका नेगेटिव हो जाता है, एमजी क्या हो जाता है? पॉजिटिव। नेगेटिव कार्बन कहाँ अटैक करेगा? बहुत बार पढ़ाया हूं, कार्बोनिल कार्बन के पॉजिटिव पे, क्योंकि कार्बोनिल कार्बन में कार्बन आपका पॉजिटिव होता है, ऑक्सीजन आपका नेगेटिव होता है। मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का कॉन्सेप्ट मैंने बताया था, ये इधर खींच लेता है, ठीक है। चलो जैसे वो कार्बन बच्चा वहां पे अटैक करेगा, देखो ये कार्बन ने यहाँ पे अटैक किया, तो ये कार्बन ने यहाँ पे बॉन्ड बनाना शुरू किया, और ये वाला जो कार्बन है इसके पास दो हाइड्रोजन है और यहाँ पे एक ऑक्सीजन। तो जैसे इस बॉन्ड ने यहाँ पे अटैक किया, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो गया, ये हो जाएगा आपका नेगेटिव। नेगेटिव किसको अट्रैक्ट कर लेगा? MgCl को। बाद में हम इसको रिएक्शन कराते हैं H2O के साथ में, या फिर एसिड हाइड्रोलिसिस बोलते हैं। तो H2O क्या में क्या होता है बच्चा बताओ? H प्लस और OH माइनस होता है। H प्लस और OH माइनस होता है कि नहीं? तो ये प्लस वाला जो है ये कहाँ चले जाता है? ऑक्सीजन के बाजू में। तो देखो क्या बन गया, C S three, C H two और ये हो गया OH। ये क्या हो गया आपका OH प्लस आपका बाहर निकल जाएगा MgClOH। ये OH Mg के साथ में क्या हो जाता है? कनेक्ट हो, OH Mg के साथ में क्या हो जाता है? कनेक्ट हो जाता है। अगर आपने क्वेश्चन सॉल्व अरे प्रीवियस चैप्टर्स को बहुत ही अच्छे से रीड किया रहेगा तो ये आपको समझ में आया रहेगा। और बच्चा मैं थोड़ा सा फास्ट जाऊंगा, क्यों? क्योंकि मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस कराने, ठीक है। चलो आप वीडियो को थोड़ा इधर उधर करके देख सकते हैं, ओके। चलो तो ये मीथेनॉल का समझा कंसेप्ट, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट भी समझा, ठीक है। ये कार्बोनिल कार्बन, ये नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। H two O, H two O का एच प्लस ऑक्सीजन के पास चल जाएगा, यह बन जाएगा आपका इथेनॉल। पढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टू के तरफ। Explain the mechanism of action of hydroiodic acid on three methyl butane two ol. ये भी मार्च थर्टीन का आया हुआ है, ठीक है। लेकिन ये जो क्वेश्चन है अभी मैं इस सिलेबस में देख तो नहीं रहा हूं, लेकिन ऑर्गेनिक थोड़ा सा अजीब है तो आपको ये थोड़ा सा आना चाहिए, ठीक है। ये आपके ना एंट्रेंस वगैरह में पूछे जाते हैं। मैं बताता हूँ मैकेनिज्म तो नहीं बताऊंगा, मैं आपको एक रिएक्शन बताऊंगा, उस रिएक्शन से ना ये डेटा क्लियर हो जाएगा आपको। बस आप इसको लिख लीजिए और एंट्रेंस के लिए जरूर याद रखिएगा, एंट्रेंस वगैरह में ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो देखो three methyl butane two ol, चलो बना लो three methyl butane two ol. एक दो तीन चार पे कार्बन हो गया, एक दो तीन थ्री पे आपका हो गया मिथाइल, ठीक है, और ब्यूटेन टू ऑल, टू पे आपका क्या हो गया ऑल, ठीक है। चलो ओके, स्ट्रक्चर्स मैं बना लेता हूं यहाँ पे। चलो ये हो गया थ्री मिथाइल ब्यूटेन टू इसको आप हाइड्रो आयोडिक एसिड के साथ में रिएक्शंस कराओगे, that is your H I, तो क्या आपको प्रोडक्ट मिलेगा? बोला है क्या आपको प्रोडक्ट मिलेगा। एच आई कैसे ब्रेक होगा बताओ? एच प्लस में आई माइनस में। अब ध्यान से सुनिएगा कौन सा कहां जाएगा ये आपको पता होना चाहिए। देखो आपको लग रहा होगा कि ये आयोडीन आएगा इस OH को रिप्लेस कर देगा क्योंकि निकलने वाला ग्रुप यही है, ठीक है, वही होगा, ये आयोडीन आएगा और यही OH यहाँ पे निकलेगा, यही OH यहाँ से क्या होगा बच्चा, निकलेगा। लेकिन बस यहाँ पे क्या होता है कि देखो ये OH निकलेगा तो सेकेंडरी कार्बोकैटायंस बनेगा। देखो ये कार्बन दो कार्बन को कनेक्ट हो तो सेकेंडरी कार्बोकैटायंस आपका उतना स्टेबल नहीं होता है जितना आपका टर्शरी कार्बोकैटायन स्टेबल होता है। तो क्या होगा, ध्यान सुनिएगा, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, क्या होगा। देखो क्या होता है यहाँ पे कि ये OH तो यहां से निकलेगा, ये तो फिक्स OH निकलेगा। फिर सर OH निकलेगा तो आयोडीन को आप क्यों नहीं लगा रहे हो? तो OH निकलेगा और ये वाला जो बॉन्ड का H है, ये वाला H, ये वाला H यहां शिफ्ट हो जाएगा। जैसे ये पॉजिटिव होगा तो ये वाला H यहां पे शिफ्ट हो जाएगा। तो यहां पे क्या हो जाएगा, देखो CH3, अब यहाँ पे सिंगल S था लेकिन अब डबल H आ गया, CH2, ये कार्बन, ये CH3, ये CH3 और ये कार्बन का H इधर चलेगा, इसको स्टेबिलिटी देने के लिए, that's why ये पॉजिटिव हो जाएगा। अब ये पॉजिटिव क्या करेगा, इस आयोडीन को अट्रैक्ट कर लेगा। ये क्या करेगा, इस आयोडीन को बच्चा अट्रैक्ट कर लेगा और ये OH इस H के साथ में रिएक्ट करके क्या बाहर निकल जाएंगे, H2O। क्या बाहर निकल जाएगा, H2O। आप बोलोगे कि सर आपने OH को निकाला तो वहीं पर आयोडीन लेके जाइएगा, नहीं बच्चा, ये सेकेंडरी कार्बोकैटायंस बनता है जो उतना स्टेबल नहीं होता है। आपके पास टर्शरी कार्बोकैटायंस है, देखो एक कार्बन को तीन तीन कार्बन कनेक्ट है, ठीक है, ये कार्बोकैटायंस जो बनेगा ये बहुत ज्यादा स्टेबल होगा, इसलिए आयोडीन को यहां पे लेके जाके अगर अटैच कराओगे तो ये बहुत ही स्टेबल प्रोडक्ट देगा, ठीक है। आपको समझ रहा है तो आप इस रिएक्शंस के लिए थोड़ी सी चीजें याद रखिएगा क्योंकि ये लिटिल बिट ट्रिकी क्वेश्चन है। सेकेंडरी से OH तो निकाल रहे हो, सेकेंडरी पे आयोडीन लाके मत लगा देना, ठीक है, टर्शरी पे आयोडीन ले जाके लगाना और H को सेकेंडरी पे शिफ्ट करा देना, ठीक है। चलो आगे का question, how is phenol prepare into following. Phenol को हम लोग इसमें कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, how is phenol, how is phenol converted into benzene. चलो देखते हैं फटाफट, फटाफट बताइएगा। देखो ये आपका हो गया फिनॉल से मुझे क्या बनाना है, बेंजीन। फिनॉल से क्या बनाना है बच्चा, बेंजीन। दूसरा क्या बनाना है, फिनॉल से बेंजोक्यूनोन बनाना है, ओके। ये रहा मेरा फिनॉल, और आपको बेंजोक्यूनोन का स्ट्रक्चर्स पता है क्या, ठीक है, ये इस तरीके का होता है बेंजोक्यूनोन, ओके। चलो बेंजोक्यूनोन का स्ट्रक्चर नहीं पता है तो कुछ इस तरीके का होता है। Last question is what, phenol to आपको बनाना है पिक्रिक एसिड्स। तो ये मैंने ले लिया फिनॉल, फिनॉल से मुझे क्या बनाना है, पिक्रिक एसिड्स, ठीक है। पिक्रिक एसिड का फॉर्मूला आपको पता है, ठीक है, मैं बताता हूं। फिनॉल के साथ में सब जगह NO2 NO2 लगा दोगे तो बन जाएगा। चलो पहला क्वेश्चन करते हैं, फिनॉल टू मुझे बेंजीन बनाना है, फिनॉल टू क्या बनाना है, बेंजीन। तो मैं आप, आपको पता होगा आपने जिंक डस्ट का रिएक्शन देखा होगा, ठीक है? वही रिएक्शन हम यहाँ पे यूज़ करने वाले। जिंक के साथ में रिएक्शंस करेंगे और हीट करेंगे तो जिंक प्लस टू होता है, ऑक्सीजन माइनस टू होता है, तो जिंक इस ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शंस करके क्या बनाएगा? ZnO। क्या बनाएगा? ZnO। और ये हाइड्रोजन यहीं पे सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इस पोजीशन पे सब जगह क्या होते हैं? हाइड्रोजन होते हैं। OH लगा होगा तो हाइड्रोजन यहाँ से निकल गया रहेगा, और वापस से जब OH निकला तो हाइड्रोजन यहीं पे आके क्या हो गया? सब्स्टिट्यूट हो गया, ठीक है। पहला बन गया क्या सबका? ठीक है सर, ओके बन गया हमारा। दूसरा है बेंजोक्यूनोन बनाना, एक्स्ट्रा ऑक्सीजन लाना है, तो मतलब आपको क्या यूज करना? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो हमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट पता है, K M N O four, K two C R two O seven, ये सब हमारे क्या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स। कोई भी आप लिख सकते हो, मैं लिख रहा हूँ K two C R two O seven, और ये लिखते हो तो इसके साथ में लिखना पड़ेगा dilute H two S O four, ठीक है। जैसे ये लोगे तो ये रिएक्शन में क्या दे देगा? ऑक्सीजन, और ये ऑक्सीजन बच्चा, ये ऑक्सीजन कार्बन के साथ में जाके यहाँ पे क्या हो जाएगा? कनेक्ट हो जाएगा। मैंने आपको कई बार पढ़ाया, कभी भी ऑक्सीजन कार्बन से कनेक्ट होता है तो डबल बॉन्ड के फॉर्म में कनेक्ट होता है। तो बच्चा अगर आप यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दोगे ना, इस कार्बन की वैलेंसी ज्यादा हो जाएगी। That's why ना, जैसे ऑक्सीजन यहाँ पे लगता है डबल बॉन्ड बनता है तो ये बॉन्ड इधर चले जाता है, ये बॉन्ड बाहर निकल जाता है। ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, मैं जो बता रहा हूँ बहुत ही ध्यान से देखिएगा क्या क्या होगा यहाँ पे। देखो देखो जैसे ऑक्सीजन आया तो यहाँ पे डबल बॉन्ड बनाया, उसके बाद ये वाला जो बॉन्ड था ना ये ये यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, और ये वाला जो बॉन्ड था ना यहाँ वाला बॉन्ड, ये वाला बॉन्ड बाहर निकल जाएगा, और ये एच यहाँ से निकल जाएगा। तो देख लो कैसे स्ट्रक्चर्स बन गए। ओके चलो, तो आपको ये याद रखना है, थोड़ा सा थोड़ा सा क्या रखना है आपको याद रखना है, ठीक है। बेंजोक्यूनोन का स्ट्रक्चर्स क्या होता है, ठीक है। देखो ये ऑक्सीजन लगेगा डबल बॉन्ड, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा और ये बॉन्ड बाहर निकल जाएगा, ये बॉन्ड कहाँ निकल जाएगा? बाहर। तो देखो इस तरीके आ जाएगा और एच आपका क्या हो जाएगा? निकल जाएगा यहाँ से, ठीक है। सबको समझ में आ रहा है? ओके ओके क्लियर है। चलो अगला है पिक्रिक एसिड बनाना। तो पिक्रिक एसिड के लिए आपको यूज करना पड़ेगा कॉन्सेंट्रेटेड HNO3, concentrated HNO3। और कभी भी कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 use करते हो तो उसके साथ में क्या लेते हो? कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4। HNO3 कैसे ब्रेक होगा? NO2 plus में और OH माइनस में, NO2 plus में OH माइनस में। उसके बाद देखो अब ये या तो यहाँ पे अटैक कर सकता है, या तो यहाँ पे अटैक कर सकता है, या तो यहाँ पे। अब हमने कॉन्सेंट्रेटेड लिया तो ये तीनों जगह अटैक करेगा, तो हमें कितने अमाउंट में लेना पड़ेगा? ये तीन के अमाउंट में लेना पड़ेगा। एक HNO3, एक NO2 बना रहा है तो तीन HNO3, three, three NO2 बनाएगा। तो देखो अब सब NO2, ध्यान सुनना, सब NO2 बच्चा, ये OH है, एक यहाँ पे NO2 आ जाएगा, एक यहाँ पे NO2 आ जाएगा और एक यहाँ पे NO2 आ जाएगा। इसी को बोलते हैं पिक्रिक एसिड, पिक्रिक एसिड, ठीक है। अब जब NO2 NO2 attach हुआ तो वहाँ से H निकला, वो H इस OH के साथ में क्या बनाएगा? 3H2O। क्या बनाएगा बच्चा? 3H2O, ठीक है। आप देख रहे हो, आपको आपको टेक्स्ट बुक के अंदर तो सारे रिएक्शंस याद है, लेकिन क्वेश्चंस करने में कितना डिफिकल्ट हो रहा होगा ना, ठीक है, क्योंकि मैं बता रहा हूँ ना तो बच्चों आपको चीजें क्लियर हो जाएँगी। ओके चलो आगे, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस की तरफ। How is methoxy benzene prepare from carbolic acids. अब बोलोगे सर ये कार्बोलिक एसिड क्या होता है? बच्चा कुछ नहीं, जो फिनॉल होता है ना वही आपका कार्बोलिक एसिड होता है, फिनॉल को ही कार्बोलिक एसिड बोलते हैं, ठीक है। चलो देखते हैं, देखो ये आपका है फिनॉल।
ठीक है, और फिनॉल को ही कार्बोलिक एसिड बोलते हैं। तो ये इसने क्या बोला, how methoxy benzene is prepare from carbolic acid. Methoxy benzene का फॉर्मूला बताओ क्या होता है। देखो मैं बता रहा हूं, आप बस देखते जाइए, ठीक है। ये देखो, ये है मिथॉक्सी और ये है बेंजीन। चलो ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो कैसे बनाओगे यार, क्या करूं क्या करूं, ठीक है मैं पहला बता रहा हूं। पहला आप यूज कर लीजिए यहाँ पे NaOH। क्या यूज कर लीजिए, NaOH। NaOH ring के ऊपर कैसे जाता है, ONA माइनस में ब्रेक होता है, ONA माइनस में ब्रेक होता है और H प्लस में ब्रेक होता है। ONA यहाँ पे चले जाएगा और ये जो OH निकलेगा ये H के साथ में क्या बनाएगा, H2O। तो यहाँ पे आ गया आपका ONA, क्या आ गया बच्चा, ONA, ठीक है, sodium ethoxy, sodium ethoxide. Okay, अब ध्यान सुनो, इस ONA का आपको रिएक्शंस कराना होता है मिथाइल आयोडाइड के साथ में। इसके साथ में रिएक्शन कराना होता है मिथाइल आयोडाइड के साथ में। पता है ये कैसा रिएक्शन है, ये ना विलियमसन सिंथेसिस रिएक्शन। देखो R X plus RONA, R X plus RONA, R X plus RONA, है ना विलियमसन सिंथेसिस। याद करो, याद करो क्या था विलियमसन सिंथेसिस का formula, R X plus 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 RONA. यहाँ पे ए आर भी हो सकता है, आर के जगह पे क्या हो सकता है, ए आर भी हो सकता है। ये एन ए एक्स आपका बाहर निकल जाएगा और आर ओ आर आपस में ज्वाइन हो जाता है, तो वही होगा, ये एन ए आई यहाँ से बाहर निकल जाएगा, ठीक है, एन ए आई और ये सी एस थ्री ये यहाँ पे इस ऑक्सीजन के साथ में क्या हो जाएगा, जाके कनेक्ट हो जाएगा, तो ये आपका बन के क्या हो जाएगा, रेडी। विलियमसन सिंथेसिस एक बार देख लेना, आपको ये क्लियर हो जाएगा। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे बच्चा। Write the structural formula and IUPAC possible isomers of the C three H eight O. Isomers ना एक स्ट्रक्चर्स के कितने अलग-अलग स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं वो यहाँ पे बताने होते हैं। एक स्ट्रक्चर्स के कितने अलग-अलग स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं वो यहाँ पे क्या करने होते हैं, बताने होते हैं। चलो देखते हैं फटाफट C three H eight O, H, C three H eight O के कितने स्ट्रक्चर्स बन सकते हैं। एक दो तीन, एक तो ये बन सकता है, तीन दो पांच छह सात एक आठ, एक ये बन सकता है, एक ये बन सकता है, ठीक है, और एक क्या बन सकता है, एक ये बन सकता है। और आप अगर कोई स्ट्रक्चर बना सकते हो एक ही फॉर्मूले के, मतलब यही आपको इतना ही कार्बन, इतना ही हाइड्रोजन, इतना ही ऑक्सीजन यूज करना है। तो मैंने एक प्राइमरी अल्कोहल बनाया, एक सेकेंडरी अल्कोहल बनाया और एक ईथर्स बनाया। इससे ज्यादा अगर कुछ बन रहा है तो आप बना सकते हो, ठीक है। और आपके सबके नाम भी लिखने तो आप आई थिंक ये नाम लिख सकते हो, ठीक है, मिथॉक्सी इथेन, ठीक है, लिख सकते हो नाम। तो तीन पॉसिबल स्ट्रक्चर तो मैंने बनाया, ये आपका मार्च 14 में आया था। कब आया था आपका? मार्च 14 में आया था, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। नेक्स्ट है how is methoxy ethane prepare from methyl iodide. Okay, मुझे क्या प्रिपेयर करना है? मिथॉक्सी इथेन, मिथॉक्सी इथेन, ठीक है, यही फॉर्मूला है मिथॉक्सी इथेन का। ये मुझे बच्चा प्रिपेयर करना है, किससे प्रिपेयर करना है? मिथॉक्सी इथेन मुझे प्रिपेयर करना है, किससे प्रिपेयर करना है? मिथाइल आयोडाइड से, methyl iodide, okay, alkyl halide से ईथर प्रिपेयर करना है। ये आपका Williamson synthesis, again Williamson synthesis यहाँ पे आ चुका है। ओके, तो R X plus RONA, R X plus RONA. अब देखो बच्चा ध्यान से सुनो, मुझे ना मिथाइल मिला है, एक जगह मिथाइल है, मिथाइल बन जाएगा, इथाइल चाहिए तो रोना, रोना, रोना मतलब आर के जगह पे मैं ना यहाँ पे इथाइल लूँगा तभी वो बन पाएगा, अदरवाइज नहीं बन पाएगा, ठीक है। चलो ये एन ए आई आपका बाहर निकल जाएगा और सी एस थ्री ओ ये सब आपस में क्या हो जाएँगे, कंबाइन हो जाएँगे, तो ये बन जाएगा। ओके, देख रहे हो क्या, ठीक है, डाउट क्लियर है। आर एक्स प्लस रोना, रोना, आर रोना, ठीक है, एन एक्स बाहर और सी एस थ्री ओ ये सब आपके क्या हो जाएँगे, कंबाइन हो जाएँगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, वो आपका मार्च चौदह में आया था, ये अक्टूबर चौदह में आया। What is the action of following on phenol? Phenol के ऊपर अगर एक्शन करोगे आप पहले का तो क्या होगा? Bromine water in carbon disulphides, ठीक है। चलो ये मैंने लिया फिनॉल और फिनॉल के ऊपर अब मैं रिएक्शंस कराने वाला हूँ बच्चा बी are to का, ब्रोमीन वाटर का, और जो कैटलिस्ट लिया वो कार्बन डाइसल्फाइड। अब ये पोलर नॉन पोलर मॉलिक्यूल्स है, तो नॉन पोलर का मैंने केस बताया रहेगा कैसे करना रहता है। देखो आपका जो बी आर है बच्चा टूट जाएगा बी आर प्लस में और बी आर माइनस में, तो कभी भी रिंग के ऊपर प्लस वाला अटैक होता है तो या तो ये यहाँ पहुँच जाएगा और या तो ये यहाँ पे, किसी एक ही जगह रिएक्शन हो सकता है। लेकिन बच्चा अगर आप यही पोलर यूज करोगे ना एच टू ओ, देखो वहाँ पे इसलिए स्पेसिफाई किया गया C S two carbon disulphide, लेकिन अगर वहाँ पे एच टू ओ लिखा रहेगा ना तो आपको बी आर पे यहाँ पे भी अटैच कराना है, यहाँ पे भी अटैच कराना है, यहाँ पे तीनों जगह अटैच करा के लिखना रहेगा। अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो मैं बताऊँगा। लेकिन अगर कार्बन डाइसल्फाइड लिखा हुआ है, क्लोरोफॉर्म लिखा हुआ है, तो आप बी आर को किसी एक ही जगह अटैच कराओगे, किसी एक ही जगह अटैच कराओगे। चलो या तो आप पैरा पे अटैच करा सकते हो, जो एच निकलेगा वो दूसरे बी आर के साथ में क्या बनाएगा, एच बी आर. या तो आप क्या कर सकते हो बताओ, या तो आप क्या कर सकते हो, या तो सर मैं ऑर्थो पे अटैच करा सकता हूँ, यहाँ से जो एच निकलेगा वो दूसरे बी आर के साथ में क्या बनाएगा, एच बी आर. तो ये हो जाएगा ऑर्थोब्रोमोफिनॉल, ये हो जाएगा पैराब्रोमोफिनॉल। ये इस कंडीशन में होगा, कार्बन डाइसल्फाइड के कंडीशन में होगा, ठीक है। दूसरा क्या बोला है, एक और क्वेश्चन दिया हुआ है, अगर आप फिनॉल पे यूज करोगे कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर तो क्या होगा। चलो फिनॉल्स के ऊपर हम यूज करते हैं कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर, और टेम्परेचर भी दिया है क्या, रूम टेम्परेचर दिया है, तो ध्यान से सुनो, ये मेरे पास है फिनॉल। अब फिनॉल्स के ऊपर मैं बच्चा यूज करने जा रहा हूं Concentrated H2SO4, concentrated H2SO4 और टेम्परेचर कैसा है? रूम टेम्परेचर। ये काफी इंपॉर्टेंट है रूम टेम्परेचर जो यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है बताता हूँ। देखो H2SO4 कैसे ब्रेक होगा बताओ, H2SO4 कैसे ब्रेक होगा? SO3H plus में ब्रेक होगा और OH किसमें ब्रेक होगा? माइनस में, ठीक है। अब ये जो SO3H plus है यही रिंग के ऊपर आएगा, तो देखो ये ऑर्थो पर ही रिएक्शन है और ये फिक्स होगा। आप इसका रिएक्शन पैरा पे नहीं करा सकते। पैरा पे रिएक्शंस कराने के लिए रूम टेम्परेचर नहीं चाहिए, ज्यादा टेम्परेचर चाहिए। याद रहेगा ना सबको, कर लोगे तो। अगर आपको कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 phenol के साथ में दिया है और रूम टेम्परेचर बोला है तो ऑर्थो पर ही रिएक्शंस कराना है, पैरा पे नहीं करा सकते। ओके, चलो पैरा पे कराने के लिए और ज्यादा टेम्परेचर चाहिए रहता है, ठीक है। चलो यहाँ पे क्या आएगा, SO3H, और जब ये SO3H यहाँ पे अटैच होगा तो यहाँ से कौन निकल जाएगा, H। ये H इस OH के साथ में क्या बनाएगा, H2O। इसको बोलते हैं, अ, बेंज, अ, phenol sulphonic acids, phenol sulphonic acids, ठीक है, ऑर्थोफिनॉल सल्फोनिक एसिड। क्लियर है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Write the structure and IUPAC name of metamerism represented by the formula C4H10O. Metamerism, metamerism कभी पूछा ना, अगर ऐसा फॉर्मूला दिया रहा ना तो ईथर बनाना रहता है। क्या बनाना रहता है? Ether. Metamerism ether, metamerism ether. चलो ये फॉर्मूला आपके पास C4H10O, तो आप इसके ईथर के कितने मॉलिक्यूल्स बना सकते हो, कितने चेन बना सकते हो? चलो बनाओ, मैं बनाता हूँ। चलो देखो, एक तो ऐसा कर सकता हूँ, ठीक है, तीन तीन छः, छः दो आठ, आठ दो दस, एक एक स्ट्रक्चर बन गया। दूसरा स्ट्रक्चर और क्या बना सकता हूं, इधर ये एक अलग सा स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है, दो बना दिया। तीसरा और क्या बना सकता हूं बताओ, ओके ये बना सकता हूं, ठीक है, एक दो तीन चार। I think तीन ही स्ट्रक्चर्स इसके भी पॉसिबल है। अगर आपको चौथा मिल रहा है तो प्लीज बना लीजिएगा, ठीक है, मैं, अ, लिख रहा हूँ। और इसी के आपको आईयूपीएसी नेम भी लिखने हैं, ठीक है, जैसे dimethyl ether, अ, अ, di, अ, diethyl ether, अ, मिथ, आईयूपीएसी नेम लिखने हैं, ओके ओके आईयूपीएसी नेम लिखने हैं, ठीक है। आईयूपीएसी कैसे लिखोगे, देखो इथॉक्सी इथेन, मिथॉक्सी प्रोपेन, अ, इसका नाम क्या लिख सकते हो, अ, अ, methoxy, two methoxy propane, two metho, one two, two पे क्या है मिथॉक्सी और ये क्या हो जाएगा प्रोपेन, वन टू, टू पे मिथॉक्सी, वन टू, टू पे क्या है मिथॉक्सी और ये आपके क्या हो जाएगा प्रोपेन, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। How is carbolic acid is prepare from following compounds. आप कार्बोलिक एसिड्स कैसे प्रिपेयर करोगे? कार्बोलिक एसिड समझते हो ना क्या होता है? ओके चलो ये है आपका कार्बोलिक एसिड। अब आपने ये याद कर चुके हो, इसको कार्बोलिक एसिड बोलते हैं, फिनॉल्स को ही। किससे प्रिपेयर करना है? Prepare carbolic acids from aniline, aniline से प्रिपेयर करना है बच्चा।
आपका बिल्कुल ध्यान मेरे पास होना चाहिए। अगर आपने मेरे पास ध्यान नहीं दिया तो आपको नहीं समझेगा, ठीक है? क्योंकि हम जो सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं ना बच्चा, बहुत ही मजेदार है, ठीक है? तो आप अपना पूरा ध्यान मेरे पास दोगे तभी आपको समझेगा। ओके, चलो एनिलीन टू ये बनाना है। तो आपको मैंने बहुत ही पहले एक रिएजेंट्स बताया था, लाइक NaNO2 और HCl at zero to five degree Celsius, ये लोग आपस में रिएक्शन करके क्या बनाएंगे, HNO2। देखो नाइट्रस एसिड HNO2, ये नाइट्रोजन यहाँ पे चले जाएगा, ठीक है। अगर बच्चा वो नाइट्रोजन वहां पे चले गया तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, N2, और N2 मैंने बताया डाइजोनियम जो कि प्लस होता है, किसको अट्रैक्ट कर लेता है, Cl minus को, N2Cl बन जाता है। मैंने कई बार आपको बताया कि कभी भी N2Cl बन रहा है तो N2 बहुत ही तेज निकलता है रिएक्शन में से। क्यों? क्योंकि हमारे एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन की, समझ रहे हो ना क्या बोलते हैं, कंपोजिशन बहुत ज्यादा है। ओके चलो, तो जैसे N2Cl बनेगा, आप इसमें अगर H2O लगाते हो, H2O कैसे ब्रेक हो जाएगा बताओ, H plus में और OH माइनस में। तो ध्यान से सुनो, तुरंत ये OH यहाँ पे आ जाएगा और ये N2 बच्चा यहाँ से क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। N2 निकल गया, H plus Cl minus ये भी निकल जाएगा, तो आपका बन गया ना फिनॉल, कार्बोलिक एसिड बना लिया है कि नहीं आपने, ठीक है। तो आपने बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड जैसे H2O use करोगे OH यहाँ पे चले जाएगा। पता है बच्चा, एक चीज याद रखिए, N2Cl है, कभी भी आपको क्लोरीन चाहिए तो स-, अ, अ, क-, CuCl use कर सकते हो, ब्रोमीन चाहिए तो CuBr use कर सकते हो, साइनाइड चाहिए तो KCN use कर सकते हो। यहाँ पे बहुत सारी चीजें, अल्कोहल चाहिए अगर यहाँ पे तो H2O use करो, OH वहां पे चले जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि, अ, आपको फिनॉल तो प्रिपेयर करना है पर प्लस क्लोरोबेंजीन से बनाना है। ओके, मैं यहीं पे बना देता हूँ, क्लोरोबेंजीन से क्या बनाना है, फिनॉल बनाना है। चलो देख लो, वही फिनॉल आपको प्रिपेयर करना है क्लोरोबेंजीन से, और टेम्परेचर आपको लेना है 698 केल्विन। तो पहले मैं यूज करूंगा यहाँ पे NaOH, temperature is 698 kelvin, और, अ, प्रेशर भी रहता है यहाँ पे, शायद 6 टू 10 एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहता है। चलो ये कैसे ब्रेक हो जाएगा, ओ एन ए माइनस में और H plus में कराया हूँ, रिंग के साथ में ये ऐसे ही ब्रेक होते हैं। ओके, कराया हूँ कि नहीं कराया हूँ बताओ मुझे। चलो ये ओ एन ए यहाँ पे आ जाएगा, क्लोरीन यहाँ से निकल जाएगा, तो ये कुछ इस तरीके का कंपाउंड बना लेगा। ओ एन ए अब यहाँ पे आ गया और एच सी एल आपका बाहर हो जाएगा। इसको बोलते हैं सोडियम फिनॉक्साइड। अभी सोडियम फिनॉक्साइड को आपको क्या चाहिए, एच चाहिए, एनओ को हटा के क्या चाहिए, एच चाहिए, एनओ को हटा के क्या चाहिए, एच चाहिए। तो मैं कोई भी एसिडिक कंडीशन यूज कर सकता हूँ, लाइक एच थ्री ओ प्लस या एच सी एल कुछ भी। तो ये रिएक्शन में क्या दे देंगे, एच प्लस आयन दे देंगे। देखो वही एच प्लस आयन यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। आप एच सी एल भी यूज कर सकते हो, एच यहाँ पे आ जाएगा, एन ए सी एल बाहर निकल जाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलो ये मार्च आपका 15 में आया था। अगला question, how are the following compounds are prepare, benzyl alcohol from benzyl chloride. अब देखो फ्रॉम बोला है, फ्रॉम बेंजाइल क्लोराइड, तो मुझे इधर, इधर लेना है बेंजाइल क्लोराइड, ठीक है, बेंजाइल क्लोराइड मुझे इधर लेना है। ओके, बेंजाइल क्लोराइड, ओके ध्यान से सुनो, बेंजाइल, बेंजाइल क्या होता है? C S two C L. Benzyl chloride से मुझे क्या बनाना है? Benzyl alcohol. Okay, सो यहाँ पे बनाना है मुझे बेंजाइल अल्कोहल, ठीक है। सो क्या ले सकता हूँ यहाँ पे बताओ फटाफट। बेंजाइल क्लोराइड से बेंजाइल अल्कोहल बनाने के लिए मार्च अक्टूबर, अक्टूबर 15 में ये क्वेश्चन आया हुआ है और ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है बच्चा, चिंदी क्वेश्चन है, चिंदी। सो हम यहाँ पे यूज करेंगे कि तो आप एक्वेस NaOH use कर सकते हो, कि तो आप एक्वेस KOH use कर सकते हो। जैसे आप ये यूज करोगे बच्चा तो ये आपका ब्रेक हो जाएगा। आ, देखो अब ये डायरेक्टली रिंग के ऊपर नहीं जा रहा, अब ये चेन के साथ में जा रहा है, तो कैसे होगा? Na plus में ब्रेक होगा, OH माइनस में ब्रेक होगा, ये OH इस क्लोरीन को क्या करेगा? रिप्लेस कर देगा, ठीक है, और NaCl बाहर और OH यहाँ पे जाके लग जाएगा। दूसरा आपको क्या बोला, ये तो A हो गया। B वाला आपको क्या बोला है? B वाला, B वाला की भी बात सुन ले। प्रोपेन वन ऑल आपको बनाना है फ्रॉम प्रोपेनल से। देखो ये हो गया आपका प्रोपेनल, प्रोपेनल अल्डिहाइड से आपको बनाना है बच्चा प्रोपेनॉल, ठीक है। अल्डिहाइड से आपको अल्कोहल बनाना है। अल्कोहल से अल्डिहाइड बनाने के लिए तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स लगाते हैं, ठीक है, लेकिन अल्डिहाइड से अल्कोहल बनाने के लिए रिड्यूसिंग एजेंट्स लगाते हैं। तो मैंने आपको बहुत सारे रिड्यूसिंग एजेंट्स पढ़ाए हैं, ठीक है। आप चाहे यूज कर सकते हो निकेल, पीटी, पीडी, ठीक है, ये सब के साथ में क्या आ जाएगा? H2 आ जाएगा। क्या आ जाएगा ये सब के साथ में बच्चा? H2। आप चाहे और देखो और क्या ले सकते हो, लिथियम, एल्युमिनियम हाइड्राइड, इसके साथ में आपको लेना पड़ेगा हाइड्रोनियम आयन। इतने सारे कैटलिस्ट है रिड्यूसिंग एजेंट, चाहे पीटी के साथ में H2 लो, चाहे निकल के साथ में H2 लो, चाहे पीटी के साथ में, ये लोग रिएक्शन में हाइड्रोजन देंगे। और बच्चा ये देखो, ये देखो, ये हाइड्रोजन आएगा, ये हाइड्रोजन आएगा और यहाँ पे लग जाएगा, मतलब एक हाइड्रोजन यहाँ लग जाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ लग जाएगा। तो देखो मैं कन्वर्ट करके दिखाता हूँ, देखो एक हाइड्रोजन आया यहाँ पे लग गया, ठीक है, और जैसे ये यहाँ पे लग जाएगा तो ये ऑक्सीजन क्या करेगा, ये बॉन्ड खींच लेगा और ऑक्सीजन हो जाएगा तुम्हारा माइनस, और माइनस वाला ऑक्सीजन क्या करेगा, दूसरे वाले एच को अट्रैक्ट कर लेगा। तो बन गया ना, देखो बन गया कि नहीं, एक दो तीन प्रोपेनॉल, देखो बन गया प्रोपेनॉल, मतलब एक एच यहाँ लग जाएगा, एक एच यहाँ लग जाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलो इजी था क्वेश्चन है। How is carbolic acid prepare from chlorobenzene? Carbolic acids prepare from chlorobenzene and what is the action of, ठीक है, ये क्वेश्चन हो चुका है हमारा। हमें फिनॉल, फिनॉल प्रिपेयर करना है किससे, क्लोरोबेंजीन से। ये देखो फिनॉल प्रिपेयर करना है क्लोरोबेंजीन से, ये देखो क्लोरोबेंजीन से मैंने क्या बना दिया, फिनॉल, तो वहां पे जाके ये कर लेना, ठीक है, पहले ओ एन ए, ठीक है, ओके। चलो बाद में एसिडिक कंडीशन। दूसरा क्वेश्चन क्या बोला इसी में, तीन नंबर के लिए आया है, what is the action of bromine water on carbolic acid. ये इंपॉर्टेंट है, ये दूसरा पार्ट है, आपने ये वाला किया था।
कार्बोलिक एसिड्स के ऊपर अगर आप ब्रोमीन वाटर लगाते हो कार्बन डाइसल्फाइड के केस में, लेकिन अभी जो पूछा है, अभी आपसे ये पूछा है कि फिनॉल के ऊपर आप ब्रोमीन वाटर डालते हो तो ठीक है, bromine water on carbolic acids, bromine water डालना है आपको, ठीक है। तो अब यहाँ पे वाटर यूज किया, वाटर मतलब एच टू ओ, तो ये ब्रोमीन ये तीन बार लोगे तो कितने बार बी आर हो जाएगा, एक बी आर, दो बी आर, तीन बी are to, ठीक है। अब एक यहाँ आ जाएगा, एक यहाँ आ जाएगा, एक यहाँ आ जाएगा। अगर कार्बन डाइसल्फाइड बोला तो एक ही बार ब्रोमीन यूज करने का, ठीक है। तो आपको क्या मिल जाएगा, तो आपको मिल जाएगा ऑर्थो पर भी ब्रोमीन, पैरा पर भी ब्रोमीन, और फिर पैरा पे और ऑर्थो पे ब्रोमीन, और जो एच निकलेंगे वो तीनों बी आर के साथ में क्या बनाएँगे, three H B R. Okay, clear है, क्लियर है, सबको पता चल रहा है। और बाद में अल्कोहल और फिनॉल के बारे में डिस्टिंग्विश पूछा है, तो अल्कोहल आपका न्यूट्रल होता है, फिनॉल आपका एसिडिक होता है। अल्कोहल के एच प्लस आयन जल्दी डोनेट नहीं होते, स्लाइटली एसिडिक होता है, लेकिन लिटमस पेपर पे जीरो टेस्ट शो करता है, मतलब लिटमस पेपर पे कोई चेंज नहीं आता है, लेकिन फिनॉल का लिटमस पेपर के ऊपर चेंज आता है, ठीक है। तो ये कर लेना ब्रोमीन वाटर वाला, what is the action of bromine water on carbolic acid. Carbon disulphide दिया रहता तो आप बस एक ही जगह अटैक करते, कि तो यहाँ कि तो यहाँ, ठीक है। Next question, what is reaction involve in a dehydration of primary, secondary and tertiary alcohol. अब ध्यान से सुनो, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अल्कोहल का डिहाइड्रेशन करोगे, मार्च 16 में डिहाइड्रेशन करोगे तो आपको क्या मिलेगा। ओके, देखिएगा, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। So this is your primary alcohol, एक minute, this is your primary alcohol, this is your, uh, secondary alcohol and this is your tertiary alcohol, ठीक है। अगर मैं इसका डिहाइड्रेशन करूँ so what I will get the product. तो डिहाइड्रेशन करने के लिए हम यूज करते हैं कॉपर, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स है, ये सब आप यूज कर सकते हो, और ये आपके अल्कोहल्स को अल्डिहाइड और अल्डिहाइड टू कार्बोक्सिलिक एसिड्स बना के देते हैं। जैसे देखो मैं एक यूज कर रहा हूँ K two C R two O seven, उसके साथ मैं यूज कर रहा हूँ dilute H two S O four, ठीक है। आप N A two C R two ये सब भी यूज कर सकते हो। तो ये रिएक्शन में दे देगा ऑक्सीजन, और यहाँ पे होता है बच्चा डिहाइड्रेशन, क्योंकि देखो ये ऑक्सीजन अगर कार्बन के साथ में कनेक्ट होगा तो मैंने आपको कैसे बताया कनेक्ट होगा, ये, ये कनेक्ट होगा सी डबल बॉन्ड ओ के टर्म में, और सी डबल बॉन्ड ओ के टर्म में डबल बॉन्ड लगने के लिए एच टू ओ निकालना पड़ेगा। और कभी भी ये रिएक्शन अल्डिहाइड पे नहीं रुकता, ये फर्दर ऑक्सीडाइज होता है क्योंकि इसमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स है, तो ये ऑक्सीजन यहाँ पे जाके अटैच हो जाता है और ये बना लेता है कार्बोक्सिलिक एसिड्स, ठीक है। मैंने आपको पढ़ाया है ये कि कभी भी रिएक्शंस होगा, अगर आपको अल्कोहल, अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हो तो अल्डिहाइड और अल्डिहाइड फर्दर ऑक्सीडाइज होकर क्या बनाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड। चलो सेकेंडरी का देखते हैं क्या, अगर ये सेम यूज करते हो तो ये रिएक्शन में दे देगा ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन आके कार्बन को कनेक्ट हो जाएगा। इसी कार्बन क्यों, क्योंकि इस पास लिविंग ग्रुप है एच टू ओ, दो ग्रुप निकालने पड़ेंगे, ठीक है।
तो देखो ये कार्बन पे डबल बॉन्ड हो कीटोन बन जाएगा, एच टू आपका निकल जाएगा। और टर्शरी पे, टर्शरी पे आप ये सब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स लगाते हो तो नो रिएक्शन होता है। क्या होता है? नो रिएक्शन, ठीक है। लेकिन अगर आप स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स लगाओगे ना बच्चा, तो क्या होता है पता है, क्या होता है पता है, ये जो है ना बॉन्ड, सीसी बॉन्ड, ये ब्रेक हो जाता है और इधर कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है और इधर कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, ठीक है। चलो अगेन है, what is the metamerism. Metamerism में आपका ईथर्स बनता है। Write down the structure and IUPAC name of N methyl propyl ether, ठीक है, एन मिथाइल प्रोपाइल ईथर। चलो इसका पहले स्ट्रक्चर देख लेते हैं। मिथाइल प्रोपाइल ईथर्स, इसका नाम हो जाएगा मिथॉक्सी प्रोपेन। चलो, what is the action of hot H I, अगर आप इसके ऊपर रिएक्शंस कराते हो हॉट एच आई का तो क्या प्रोडक्ट मिलेगा? Hot H I, H I कैसा होना चाहिए? हॉट, ठीक है। चलो देखते हैं, तो ध्यान से देखिएगा क्या हो जाएगा अगर आप बच्चा हॉट एच आई यूज करते हो यहाँ पे, ठीक है। तो एक तो आपका अल्कोहल बनने वाला, देखो ये बॉन्ड यहाँ से टूट जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस। एच आई में एच प्लस होता है, आई माइनस होता है, तो ये बना लेगा C S three I plus, ये ऑक्सीजन माइनस होता है तो माइनस वाला क्या करेगा, इस एच प्लस को खींच लेगा, तो ये बना लेगा आपका अल्कोहल, ठीक है, ये क्या बना लेगा, अल्कोहल। लेकिन ये बच्चा ये कैसा होता है, ये हॉट एच आई यूज करते हैं, ठीक है, hot concentrated H I use करते हैं, तो ये, ये क्या करता है पता है, ये अल्कोहल को वापस से रिप्लेस कर देता है, मतलब ये वापस से दूसरे मॉलिक्यूल्स ऑफ एच आई के साथ में रिएक्शंस करता है, और ये आयोडीन यहाँ पे चले जाता है और ये एच टू आपका बाहर, मतलब I C S two C S two C S three. मतलब अगर मैं पूरा फुल रिएक्शंस यहाँ पे आपको बताने जाऊँ तो आपको, आपको सी एस थ्री के साथ में भी आई लिखना पड़ेगा और, अ, C S two, C S two, C S three इसके साथ में भी क्या लिखना पड़ेगा, आई। और ये दो मॉलिक्यूल्स यहाँ पे क्या होता है, यूज होता है। एक तो रिएक्शंस ऐसे करके मैंने आपको बता दिया, अगर आपको ऐसे समझ में आ रहा है तो दो स्टेप में कर लीजिए। अगर आपको ऐसे समझ में आ रहा है कि हॉट एच आई कभी भी यूज करेंगे तो इस ये भी आयोडीन में कन्वर्ट हो जाएगा, ये भी आयोडीन में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये ऑक्सीजन का क्या होता है, तो ऑक्सीजन और यहाँ पे दो हाइड्रोजन एच टू ओ में निकल जाएँगे, दो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन किसमें निकल जाएँगे, एच टू ओ में, ठीक है। चलो कर लेना, ये आपका ये जुलाई सिक्सटीन में आता है और ये रिएक्शन ना काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, राइट द फॉलोइंग कन्वर्जन। अरे भाई ये तो ब्यूटेनॉइक एसिड आ गया, ब्यूटेनॉइक एसिड आपका aldehyde, ketone and carboxylic acids में है ना, ये उस चैप्टर्स का है, uh, लेकिन हम कर देते हैं, ठीक है, अगर आपने चैप्टर्स पढ़ा होगा तो आपको समझ में आएगा। Two methyl butane, how will you convert, conversion है तो डायरेक्टली आपको कन्वर्ट करना है, इससे ही ये बनाना है। तो टी टू मिथाइल ब्यूटेनॉल, एक दो तीन चार और वन टू टू पे मिथाइल ब्यूटेनॉल, एक मिनट, टू पे मिथाइल हो जाएगा और ब्यूटेनॉल, ठीक है।
एक मिनट साफ से लिख देता हूँ मैं, एक काम करता हूँ, ज़्यादा कचरा कर दिया मैंने, ठीक है। Two methyl butanol into two methyl butanoic acids. Butanol से क्या बनाना है, butanoic acids, two methyl butanoic acid. चलो बताओ, अल्कोहल से ऑइक बनाने के लिए क्या यूज करते हैं? मैंने आपको बताया ऑल से अल बनता है, अल से ऑइक बनता है, मतलब अल्कोहल से अल्डिहाइड, अल्डिहाइड से ऑइक। क्या यूज करते हैं? K M N O four, K two C R two O seven, कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स लोगे, चाहे K M N O four use कर लो, चाहे K two C R two O seven use कर लो, चाहे N A two C R two O seven use कर लो, ये सब रिएक्शंस में ऑक्सीजन दे देंगे। ऑक्सीजन क्या करेगा, ये इसका एच और इसका, इसका ओ एच और इसी में से एच निकाल लेगा, एच टू आपका बाहर। चलो एक मिनट रुको, मैं आपको एक्सपांड करके दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे एच है, ठीक है, जिससे ऑक्सीजन आके इस कार्बन से बॉन्ड बनाएगा तो ये एच टू आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है, ये एच टू आपका क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। और वहाँ पे क्या बन जाएगा, पहले देखो अल्डिहाइड्स बनेगा, फिर अल्डिहाइड फर्दर ऑक्सीडाइज होके क्या बनाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट है phenyl ethane into benzenoic acids. Phenyl ethane, ये देखो ये हो गया आपका फिनाइल और ये हो गया आपका ethane, phenyl ethane to benzenoic acid. यहाँ पे भी आपको बच्चा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लगाना है, के एम एन ओ फोर, ठीक है। अगर आप ये लगाते हो तो देखो ये ऑक्सीजन यहाँ पे चले जाएगा, ये ऑक्सीजन आपका यहाँ पे चले जाएगा और ये सब ग्रुप ये सी ओ टू एच टू में निकल जाते हैं। तो आपका बनता है, पहले तो बन जाएगा आपका, देखो कभी भी कार्बन से ऑक्सीजन डबल बॉन्ड के ओमेटम में क-, क-, कनेक्ट होगा और ये फर्दर से ऑक्सीडाइज हो जाएगा, क्योंकि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स है ना, तो ये फर्दर ऑक्सीडाइज हो जाएगा और ये बनाएगा आपका बेंजेनोइक एसिड्स। क्या बनाएगा आपका, बेंजेनोइक एसिड्स। ओके, आप बोलोगे सर इसका क्या होता है, तो देखो इसमें से ना बहुत सारे ऑक्सीजन आते हैं, तो एच टू और सी ओ टू में ना बाहर निकल जाता है और ये बॉन्ड ना, ये बॉन्ड के जरिए आके ऑक्सीजन क्या होता है, कनेक्ट हो जाता है। इसके बाद है benzenoic acid into metanitro benzenoic acid. अगला क्या बोला है, बेंजेनोइक एसिड, बेंजेनोइक एसिड से आपको क्या बनाना है, ये देखो ये मैंने बना दिया बेंजोनोइक एसिड से क्या बनाना है, मेटानाइट्रोबेंजेनोइक एसिड्स, ठीक है। तो आप यहाँ पे यूज करोगे कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रो, कभी भी आता है ना तो कॉन्सेंट्रेटेड H N O three use करो, और कॉन्सेंट्रेटेड एच एन ओ थ्री के साथ में यूज होता है concentrated H two S O four. H N O three कैसे ब्रेक होगा, एन ओ टू प्लस में और OH माइनस में। अब देखो ये NO2 NO2 plus है। अब देखो ये इलेक्ट्रॉन ना विड्रॉइंग ग्रुप है, सारा इलेक्ट्रॉन ऊपर खींचता है। अगर सारा इलेक्ट्रॉन ऊपर खींच लेगा तो यहाँ प्लस आएगा, यहाँ प्लस आएगा और यहाँ प्लस आएगा अकॉर्डिंग टू रेजोनेंस, ठीक है। अगर ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करता तो ये जगहों पे क्या आता, माइनस आता, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करेगा, खींचेगा, ये विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं, जितने कार्बोनिल कंपाउंड होते हैं, नाइट्रो ग्रुप होते हैं, साइनाइड होते हैं, ये सब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं। अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करेगा तो ये सब पोजीशन पे प्लस आएगा, तो फिर ये प्लस प्लस बॉन्ड बना पाएगा क्या? नहीं, इसलिए ये मेटा पोजीशन पे रिएक्शंस करेगा, ठीक है। तो क्या बन जाएगा यहाँ पे देखो, ठीक है, ये नाइट्रो ग्रुप यहाँ पे क्या हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है, मेटा नाइट्रो बेंजेनोइक एसिड्स, ओके। चलो अगला रिएक्शन देखते हैं। Define carbolic acid and how carbolic acid is prepare from benzene sulphonic acid. चलो ये रिएक्शन देख लेते हैं, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपका है मार्च 17 में आया है, ओके। ये आपका बेंजीन सल्फोनिक एसिड से आपको क्या बनाना है, फिनॉल बनाना है। क्या बनाना है आपको, फिनॉल, मतलब वही कार्बोलिक एसिड्स, ये कार्बोलिक एसिड्स का फॉर्मूला है, ओके, फिनॉल को ही बोलते हैं। चलो देखते हैं, पहले हम यूज करेंगे NaOH, ठीक है। जैसे आप NaOH यूज करते हो तो ध्यान से सुनो, ये एक टाइप का एसिड है तो उसकी प्रॉपर्टी अपने H प्लस आयन को डोनेट करना। तो पहले H प्लस आयन डोनेट करेगा और ये सोडियम यहाँ पे जाके क्या हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा और आपका H2O बाहर, आपका H2O क्या हो जाएगा बाहर। देखो यहाँ पे Na आ जाएगा और ये जो H निकलेगा इस OH के साथ में क्या बनाएगा H2O। अब वापस से इसमें हमें यूज करना है NaOH। अब ये NaOH और 573 केल्विन टेम्परेचर के बाद चेक कर लेना, तो ये NaOH ब्रेक हो जाएगा ONa माइनस में और H प्लस में। अब देखो अब ये ONa यहाँ पे जा सकता है क्योंकि ये सॉल्ट है, अब ये पूरा निकल जाएगा। तो अगर ये पूरा निकल जाएगा तो हमें क्या मिल जाएगा यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमें मिल जाएगा ONa प्लस ये H two S O four पूरा निकल जाएगा। देखो H two S O four है क्या, ओके ना, नहीं ये पूरा सॉल्ट बाहर निकल जाएगा, S O three N A और एच प्लस यहाँ से क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। अब Na को हटा के H लाना है, यही तो बनाना है, तो आप यूज कर लो HCl यूज कर लो, चाहे H two S O four use कर लो, चाहे कोई भी एसिड यूज कर लो, ये H यहाँ चला जाएगा और ये NaCl बाहर बन गया आपका फिनॉल, ठीक है। चलो अगला question, how is diethyl ether is prepare by continuous esterification process. अब आप बोलोगे सर ये कंटिन्यूअस एस्ट्रिफिकेशन प्रोसेस क्या है और ईथर्स बनाना है इसमें, तो मैं आपको बताता हूँ, बस आपको यहाँ पे ध्यान देना है थोड़ा सा। चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं, ओके। चलो ध्यान से सुनो, यहाँ पे diethyl ether prepare from continuous esterification process, okay कैसे करना है इसको बहुत ही मजे से हम लोग देखेंगे यहाँ पे, ओके। चलो देखो यहाँ पे बच्चा, अगर आपको ये वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे ना तो इस वीडियोस को जरूर लाइक कर दीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये सीरीज ना काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आंसर सीरीज अगर आप कर लोगे ना एक बार थोड़ा सा टाइम देके तो आपको chapters cut to cut clear हो जाएगा, ओके। चलो How prepare diethyl ether, आपको डाईथाइल ईथर प्रिपेयर करना है। ओके चलो मैं यहाँ पे लिखता हूँ C S three C S two O C S two C S three, यह डाईथाइल ईथर का फॉर्मूला है। किससे प्रिपेयर करना है? कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन, कुछ नहीं बोला है। कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन मैं आपको बताता हूँ, ये एक अल्कोहल का प्रोसेस है, इसमें हम यूज करते हैं अल्कोहल। क्या यूज करते हैं? Alcohol, like C S three C S two O H, और ये दो मोल्स यूज करते हैं, तो O H C S two C S three, और टेम्परेचर हम लोग यूज करते हैं, एक एसिड यूज करते हैं that is H two S O four, और टेम्परेचर फोर वन थ्री केल्विन, ठीक है। अगर आप टेम्परेचर देखना बहुत ही ध्यान से लेना रहता है, ये टेम्परेचर अगर आपने बढ़ाया तो डबल बॉन्ड बनता है इसमें। ओके चलो देखो, ये एच टू आपका बाहर निकल जाएगा, ठीक है, और क्या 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 ज्वाइन हो जाएगा, ये, ये ग्रुप इससे क्या हो जाएँगे, ज्वाइन हो जाएँगे, तो बन गया आपका ईथर्स, ठीक है। ये कंटिन्यूअस एस्टिफिकेशन प्रोसेस थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि अगर आपको ईथर बनाना है और मिथाइल अल्कोहल दिया रहा तो ये प्रोसेस कर सकते हो, मिथाइल अल्कोहल दो बार लोगे और ये डालोगे तो बन जाएगा। लेकिन, लेकिन अगर वही कंटिन्यूअस एस्ट्रिफिकेशन प्रोसेस लिखा तो फिर आप वहाँ पे कंफ्यूज हो जाओगे। ये मार्च 17 में आया था और बच्चे तो पूरे कंफ्यूज ही हो गए रहेंगे। ओके, लेकिन मैंने आपको बता दिया इसको कैसे करना है, तो आप इसको बहुत ही ध्यान से देख के जाइएगा। मीथे, इथेनॉल या मीथेनॉल से बनाने के लिए आए ईथर तो आप बना लोगे, दो बार मीथेनॉल या दो बार इथेनॉल यूज करके बना लोगे। ओके, लेकिन अगर कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन प्रोसेस लिखा तो थोड़ा सा गड़बड़ा जाओगे आप। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। How will you prepare ethanol, propane two ol, two methyl propanol from Grignard reagent? अब ये बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चन और तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, देखता हूँ मैं बताता हूँ आपको, बस ध्यान देने की जरूरत है। देखो पहले हमें बनाना है इथेनॉल, क्या बनाना है? इथेनॉल। तो मैं यूज करूंगा फॉर्मल्डिहाइड्स और यहाँ पे यूज करूंगा Grignard reagent C S three M G B R. Okay, in the presence of what? Dry ether, dry ether, ठीक है। चलो अब देखते हैं, ये आपका पता है ये नेगेटिव में है, ये पॉजिटिव में है, ये नेगेटिव वाला यहाँ चले जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सी एस थ्री, ये कार्बन, इसके दो हाइड्रोजन है और ये ऑक्सीजन आपका हो जाएगा माइनस, माइनस वाला ऑक्सीजन किसको कनेक्ट कर लेगा, एम जी बी आर को, ठीक है। आपको पता होगा ये जैसे अटैक करेगा ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस। ओके, अब इसमें मैं यूज करूंगा H two O, H two में क्या होता है, एच प्लस और ओ एच माइनस होता है, ये प्लस वाला यहाँ चले जाएगा तो ये बन जाएगा C S three C H two O H, यही बनेगा क्या, C S two O H, ठीक है, और आपका M G O H B R सब बाहर, तो ये देखो बन गया इथेनॉल, बन गया पहला एक नंबर मिल गया अपने को। चलो दूसरा नंबर लेते हैं, प्रोपेनॉल बनाना है, क्या बनाना है, प्रोपेनॉल। मैं यूज करूंगा एसिटाल्डिहाइड्स, क्या यूज करूंगा मैं, एसिटाल्डिहाइड्स।
एक मैंने फॉर्मल्डिहाइड यूज किया, दूसरा एसिटाल्डिहाइड यूज किया, और ये थर्ड वाले में ना कीटोन यूज करना पड़ता है। थर्ड वाले में क्या यूज करना पड़ता है, कीटोन, तभी वो मिलेगा आपको। ओके चलो हम यहाँ पे यूज करेंगे C S three M G B R. I think आप ये कर लोगे अब in the presence of dry ether. चलो what will happen in this reaction, ये यहाँ पे चले जाएगा। ओके तो यहाँ पे एक सी एस थ्री पहले से एक और सी एस थ्री आ गया। ओके ये एच है, ये ऑक्सीजन हो जाएगा माइनस, माइनस वाला किसको अट्रैक्ट कर लेगा, एम जी बी आर को। क्यों? क्योंकि जैसे यहाँ पे अटैक मारेगा ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, हो जाएगा माइनस, माइनस वाला प्लस को खींच लेगा। अब अगेन आपको एसिडिक कंडीशन में लगाना है H two O. H two कैसे ब्रेक होगा, एच प्लस और ओ एच माइनस में ये एच प्लस यहाँ चले जाएगा, तो एच प्लस वहाँ चले जाएगा तो क्या बन जाएगा बताओ, सी एस थ्री, एक यहाँ पे सी एस थ्री है, ठीक है, और इसके साथ में एक एच लगा है और ऊपर अभी क्या बन जाएगा ओ एच, ये एच, एच यहाँ चल जाएगा ना ओ एच, तो बन गया ना आपका propane two ol, propane two ol. Third बोला है two methyl propane two ol, two methyl वो भी बना देता हूँ, C S three M G B R, okay, in the presence of dry ether. अब सी एस थ्री यहाँ पे आ जाएगा, ओके क्या बन जाएगा सी एस थ्री, तीन तीन सी एस थ्री आ गए यहाँ पे, कितने सी एस थ्री आ गए, तीन तीन सी एस थ्री आ गए यहाँ पे। ओके ये ऑक्सीजन रहेगा माइनस, माइनस वाला क्या करेगा, एम जी बी आर को खींच लेगा, ठीक है। अब, अब ये किसको यूज करेगा, एच टू ओ लोगे, एच टू में क्या होता है, एच प्लस और O H minus, H plus यहाँ पे आ जाएगा, एच प्लस यहाँ पे आ जाएगा तो आपका क्या बन जाएगा, C S three O H C S three C S three, ठीक है। तो बन गया ना देखो, अ, two methyl propane two ol, one two three, two पे मिथाइल प्रोपेन टू पे ऑल, ठीक है। तीनों रिएक्शंस मैंने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के थ्रू बता दी, आप इसको देख लीजिएगा बहुत ही अच्छे से, ठीक है। वीडियोस को पॉज करके भी देख लीजिएगा। बच्चा देखो आपको पता होगा बहुत सारा मेहनत लगता है ऐसे वीडियोस बनाने के लिए, तो प्लीज अगर मैं कंटिन्यू बोल रहा हूँ तो आपका, आपका भी कुछ बनता है कि चैनल के लिए जरूर कुछ करें। ओके चलो, how is phenol prepare from cumene, आप क्यूमीन से फिनॉल कैसे प्रिपेयर कर सकते हो। ओके चलो पहले देखते हैं क्यूमीन का स्ट्रक्चर्स क्या होता है। आपको आता है क्यूमीन का स्ट्रक्चर्स? चलो बनाओ मेरे साथ क्यूमीन का स्ट्रक्चर बच्चा। देखो ये हो गया मेरा क्यूमीन, ये क्या हो गया मेरा cumene, isopropyl benzene, isopropyl benzene को क्यूमीन बोलते हैं। और क्यूमीन से आपको बनाना है फिनॉल, क्यूमीन से आपको क्या बनाना है, फिनॉल। चलो करते हैं हम मजे से इस रिएक्शंस को। ओके चलो तो क्यूमीन से फिनॉल प्रिपेयर करने के लिए बच्चा हम पहले यूज करेंगे, अ, एक, अ, कोबाल्ट नैप्थलेट, एक कैटलिस्ट है कोबाल्ट नैप्थलेट, लिखता हूं मैं यहाँ पे कोबाल्ट नैप्थलेट।
Naphtha N A T E, cobalt naphthalate. तो ये रिएक्शन में ना O2 दे देता है। ये O2 ना कौन रिएक्टिव है सबसे ज्यादा, यही कार्बन, क्योंकि उसी के पास एसिडिक एच है। तो जैसे आप उसका रिएक्शन उसके साथ में करते हो, ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये क्या बन जाता है, बहुत ही ध्यान से देखिएगा बच्चा, C S three C S three. अब देखो ये ऑक्सीजन दोनों आके यहाँ पे कनेक्ट हो जाते हैं और ये नेगेटिव ऑक्सीजन जो एच वहां से निकलता है ये उसको वापस से खींच लेता है, ठीक है। ये हमारा क्यूमीन पेरोक्साइड बनाता है क्योंकि एच टू ओ टू टाइप का दिख रहा है, एच टू ओ टू आपके पेरोक्साइड होते हैं, ठीक है। चलो अब, अब क्या करोगे तो बच्चा, अब हम यहाँ पे यूज करते हैं एच सी एल, एच सी एल और इसको क्या करते हैं, हीट करते हैं। हम यहाँ पे यूज करते हैं एच सी एल और इसको क्या करते हैं, हीट करते हैं। तो क्या हो जाएगा भाई, एच सी एल और इसको हीट करते हो तो यहाँ पे होता है देखो बॉन्ड शिफ्टिंग। क्या होती है यहाँ पे, बॉन्ड शिफ्टिंग। ओके, देखो कैसे बॉन्ड शिफ्टिंग होगी, तो देखो ये, ये वाला यहाँ जाएगा और ये वाला यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। देखो ये बेंजीन के साथ में ये OH लग गया, देखो ये OH यहाँ पे कनेक्ट हो गया तो बेंजीन के साथ में OH लग गया और ये यहाँ चले गया, तो क्या बन जाएगा आपका, देखो बाय प्रोडक्ट है आपका C S three, C S three, और देखो ये बॉन्ड यहाँ चलेगा तो डबल बॉन्ड ओ एसीटोन। क्या बनाया आपका ये एसीटोन। तो आपने बना लिया क्यूमिन से फिनॉल, ठीक है, बहुत ईजी है। ये क्यूमिन पेरोक्साइड है, क्यूमिन पेरोक्साइड में जैसे एच सी एल और हीटिंग करते हो तो ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, OH इस रिंग के साथ में लग जाएगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ये एसीटोन पूरा आपका निकल जाएगा। ये आपका 2023 में भी आया, 2017 में भी आया, मतलब one of the most important reaction है बच्चा, ध्यान से करना। ये आपका क्यूमीन है, क्यूमीन है, ठीक है, क्लियर है। चलो अगला है, how will you prepare carbolic acid मतलब phenol from benzene sulphonic acids. बच्चे ये कराया कि नहीं कराया अभी? फिनॉल आपको प्रिपेयर करना है बेंजीन सल्फोनिक एसिड, देखो कहाँ गया, आपको दिखा देता हूँ, आप कर लीजिएगा। ओके देखो बेंजीन सल्फोनिक एसिड से आपने क्या बनाया, फिनॉल, इसका नाम लिख देता हूँ यहाँ पे बेंजीन, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, सल्फोनिक एसिड से क्या बना दिया मैंने यहाँ पे, फिनॉल बना दिया। कर लेना बच्चा, अदरवाइज टाइम जाएगा ये। ओके चलो, और एक और पूछा है कि, अ, write the chemical reaction of neutral ferric chloride on phenol. Phenol के ऊपर अगर आप ए आर ओ एच, यही फिनॉल होता है, फिनॉल के ऊपर अगर एफ ई सी एल थ्री का रिएक्शंस कराते हो, एक मिनट मैं अच्छे से लिख देता हूँ ताकि आप बोलोगे कि सर आप कैसा पढ़ा रहे हो। न्यूट्रल F E C L three का रिएक्शंस कराते हो तो एफ ई के ऊपर प्लस थ्री चार्ज है क्योंकि तीन क्लोरीन यहाँ पे अटैच है, तो ये क्या करेगा, तो ध्यान से सुनो ये क्या करेगा, ये होता है माइनस, ये होता है माइनस, और फिनॉल एक टाइप का देखो एसिडिक ग्रुप होता है। फिनॉल, अगर फिनॉल देखोगे तो ये H प्लस आयन यहाँ से निकल जाएगा, एसिड है, तो ये नेगेटिव क्या करेगा, इस प्लस के साथ में कनेक्ट हो जाएगा, लेकिन H निकलेगा Cl के साथ में जाएगा, तो ऐसे तो तीन तीन Cl है यहाँ पे, तो ये तीन के मॉलिक्यूल्स में लगेगा, आपके कितने के मॉलिक्यूल्स में लगेगा, तीन, तो आपको।
A R O ये कितना लगेगा आपको? थ्री थ्री एफ़ ई के साथ में ज्वाइन हो जाएगा और यहाँ से जो तीन एच निकलेंगे, वो क्या बनाएँगे? थ्री एच सी एल क्या बनाएँगे बच्चा? थ्री एच सी एल ठीक है? चलो तो ये आपका पर्पल कलर का भी हो सकता है। आई थिंक दो तीन कलर है, ग्रीन, पिंक और पर्पल कलर के ये बनते हैं। तो ये है न्यूट्रल FeCl3 का रिएक्शन फिनॉल के ऊपर, ठीक है? फिनॉल के ऊपर न्यूट्रल FeCl3 का रिएक्शन, ये मैंने तो जनरल फॉर्मूला करा है और ये क्वेश्चंस मैं आपके लिए दे रहा हूँ, आप इसको कर लेना, ओके? ये तीन के अमाउंट में लगेगा, ठीक है? ये तीन के अमाउंट में लगेगा और और तीन ओ एच यहाँ एच निकलेगा ओ एच एफ़ ई के साथ सी एल के साथ में क्या बनाएगा? Three H C L okay इस तरीके का रिएक्शन आप कर सकते हो। चलो नेक्स्ट है why ethanol has higher boiling point than ethene ethane ethane से इथेनॉल का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा क्यों होता है? ठीक है, अब देखो, ये जो इथेनॉल होता है ना बच्चा, ये देखो C two H five O H ये ना, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करता है खुद के मॉलिक्यूल्स के साथ में। जैसे देखो, ये इथेन हो गया और अगर मैं यहाँ पे एक दूसरा इथेन ले लिया कुछ O H C two H five ठीक है? तो अब ऑक्सीजन होता है नेगेटिव और हाइड्रोजन होता है पॉजिटिव तो ये दोनों आपस में बॉन्ड बनाना शुरू करते हैं और इसी को बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग। क्या करते हैं ये लोग? हाइड्रोजन बॉन्डिंग फॉर्म करते हैं। मान लो यहाँ पे कोई ग्रुप आ गया इथेन का, ठीक है, सी टू एच फाइव तो ये दोनों आपस में मिलकर हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाएँगे। तो ऐसे इथेन के मतलब इथेनॉल के मॉलिक्यूल्स, एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल के साथ में ऐसे लोग हाइड्रोजन बॉन्डिंग बना के रखे रहते हैं। और जैसे हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनाते हो तो ये काफी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है। क्या होता है? काफी स्ट्रॉन्ग होता है, तो जल्दी टूटता नहीं है। दैट्स वाई इनका बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है। लेकिन अगर मैं वही इथीन की बात करूँ, इथेन की, तो एक इथेन मॉलिक्यूल दूसरे इथेन मॉलिक्यूल से van der Waals forces of attraction से जुड़े रहते हैं, जो काफी वीक बॉन्ड होता है। London force, van der Waals forces, इसमें कोई बॉन्डिंग नहीं है प्रॉपरली, दैट्स वाई ये टूट जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आपका इथेनॉल का बॉइलिंग पॉइंट हाई होता है due to because of what, hydrogen bonding, ठीक है, और वंडरवॉल फोर्सेस की वजह से उसका बॉन्डिंग क्या होता है, वीक होता है। चलो अगला है question number 23 and write the preparation of phenol from cumene. अरे बच्चा ये तो अभी करा है क्यूमिन, ये देखो फिनॉल बनाया क्यूमिन से, ओके। एंड अगला क्वेश्चन क्या है, what happen when phenol is heated with zinc dust. हाँ करा तो दिया हूँ लेकिन एक बार और करा देता हूँ। देखो ये आपका फिनॉल है, ये जुलाई 18 में आया था, और अगर आप इसका जिंक डस्ट के साथ में रिएक्शंस करते हो तो जिंक इस ऑक्सीजन के साथ में मिलकर ZnO बनाता है और आपको प्योर बेंजीन मिलता है ZnO। अब ये मत पूछना एच कहाँ गया, एच यहीं पे सब्स्टिट्यूट हो जाता है, ठीक है, सब जगह एच ही होते हैं। Next, what is the action of following isopropyl ethers, ठीक है, ये काफी ट्रिकी क्वेश्चन है, मैं इसको बताऊँगा आपको। आइसोप्रोपाइल ईथर, देखो, देखो ये हो गया आपका आइसोप्रोपाइल ईथर।
आइसोप्रोपाइल मिथाइल ईथर। तो पहले मैं यूज करता हूं कोल्ड एच आई, क्या यूज करता हूं? कोल्ड एच आई। तो अगर आप कोल्ड एच आई यूज करते हो, ध्यान से सुनो तो क्या हो जाएगा, बहुत ही ध्यान से देखना बच्चा, ये बॉन्ड ये ब्रेक हो जाएगा, ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, तो ये बनाएगा C S three, C S three और यहाँ पे एच है और यहाँ पे क्या बन जाएगा? ओ एच। क्यों? क्योंकि एच प्लस में ब्रेक होगा और आई माइनस में, तो ये माइनस प्लस वाला एच इस आयोडीन के पास में चले जाएगा, तो ये क्या बना लेगा? सेकेंडरी अल्कोहल, ठीक है। और दूसरा क्या बनेगा? ये सी एस थ्री आई बनेगा। क्या बनेगा? सी एस थ्री आई। ये रिएक्शंस कैसे हो रहा है पता है? देखो ये अकॉर्डिंग टू एस एन टू हो रहा है। किसके अकॉर्डिंग हो रहा है? S N two. S N two mechanism के हिसाब से क्या होता है कि जो आपका हैलाइड्स होता है वो प्राइमरी कार्बन के पास में जाना पसंद करता है, ना कि सेकेंडरी के पास में, ठीक है। ये सेकेंडरी हैलाइड्स है क्योंकि ऑक्सीजन जिस कार्बन को कनेक्ट है उसको दो दो, अ, आर ग्रुप कनेक्ट है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे आपका एच आएगा और यही बॉन्ड टूटेगा, आप ये बॉन्ड नहीं तोड़ सकते, ठीक है। यही बॉन्ड टूटेगा और ये सी एस थ्री किसके साथ में कनेक्ट हो जाएगा? आई के साथ में। सी एस थ्री प्लस होता है, I minus, O minus H plus, तो ये बना देगा। ओके, क्लियर है? चलो अब ये दूसरा वाला जो क्वेश्चन है ना, ये लिटिल बिट ट्रिकी है, जो हॉट एच आई बोला है। वापस से ये ले लो, मैंने ये रिएक्शंस आपको कराया था, अभी कराया था कि हॉट एच आई यूज करोगे तो क्या हो जाएगा। तो मैंने क्या बोला था बच्चा, अगर आप हॉट एच आई देता है पेपर में तो ये hot H I two time लेने का, क्या लेने का? टू टाइम, ठीक है। एक बार इसको पूरा ब्रेक करके निकाल देने का, एक बार इसको पूरा ब्रेक करके निकाल देने का। मतलब देखो ये H plus I minus, H plus I minus, ठीक है। अब ये भी प्लस में टूटा, ये भी प्लस में टूटा, तो ये प्लस वाला किसको अट्रैक्ट करेगा? आई माइनस को, ठीक है। और ये प्लस वाला किसको अट्रैक्ट करेगा? आई माइनस को, दूसरे आई माइनस को। तो ये दोनों बन गया यहाँ पे, प्लस ये ऑक्सीजन, ये दोनों हाइड्रोजन के साथ में मिलके क्या बनाएगा? एच टू ओ। मतलब एक चीज मैं आपको बहुत अच्छे से बता दे रहा हूँ कि आप कोल्ड एच आई यूज करोगे तो एक आपका अल्कोहल बनेगा और एक आपका आयोडीन बनेगा, लेकिन हॉट एच आई यूज करोगे तो दोनों जगह आपको आयोडीन लगाना पड़ेगा, ये भी टूट जाएगा, ये भी टूट जाएगा। ओके, यही थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है हॉट एच आई के लिए और कोल्ड एच आई के लिए, ठीक है। ये आप बहुत ही अच्छे से रिमेंबर करिए क्योंकि ना फिनॉल वाले चैप्टर में ना इससे क्वेश्चंस फिक्स आ रहे हैं, इससे क्वेश्चंस क्या आ रहे हैं बच्चा? फिक्स आ रहे हैं, ठीक है। क्लियर है, सबको समझ में आ रहा है? चलो आगे देखते हैं। Write the balance chemical equation of the following action of sodium metal on ethanol. Ethanol के ऊपर ये तो प्रैक्टिकल्स भी है आपका, ठीक है। इथेनॉल के ऊपर अगर आप सोडियम मेटल का रिएक्शंस कराओगे तो आपको क्या मिलेगा, ध्यान से सुनो। देखो ये हो गया आपका इथेनॉल और यहाँ पे आपने यूज कर दिया सोडियम मेटल, क्लियर। आपने क्या यूज कर दिया? Sodium metal. अब ध्यान से सुनो, जिससे आप यहाँ पे सोडियम मेटल यूज करते हो बच्चा, तो अब अब देखो यहाँ पे क्या होता है, जैसे सोडियम के अंदर आप इथेनॉल को डालते हो ना, या फिर इथेनॉल के अंदर सोडियम को डालते हो ना, वहाँ पे हाइड्रोजन गैस के ना बहुत तेज बुलबुले निकलते हैं, बहुत तेज। तो होता कैसे, तो इसका एच प्लस आयन रिलीज होता है और ये सोडियम क्या करता है, इस Na के साथ में कंबाइन हो जाता है। लाइक सोडियम क्या करता है, इस ऑक्सीजन माइनस के साथ में कंबाइन हो जाता है। ये लेना पड़ता है हमें टू मोल्स, कितना लेना पड़ता है, टू मोल्स। अब कितना सोडियम, कितना हाइड्रोजन यहाँ से निकल गया, दो हाइड्रोजन यहाँ से निकल गया। अब यहाँ पे आपको कितना सोडियम लेना पड़ेगा, दो सोडियम, क्योंकि आपने दो मॉलिक्यूल्स लिया, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा C S three C S two और ये ऑक्सीजन के साथ में कौन कनेक्ट हो गया, एन ए। कितने टाइम कनेक्ट हुआ, टू टाइम, प्लस दो हाइड्रोजन आपके निकले, तो यही हाइड्रोजन आपके गैसेस फॉर्म में निकलते बहुत तेज, ठीक है। इसके प्रैक्टिकल भी मैंने कराए हुए, आप इसको देख लीजिएगा, ओके। चलो, तो आप देख रहे हो इथेनॉल के ऊपर आप सोडियम मेटल का रिएक्शंस कराओगे तो आपको क्या मिलेगा, ओके। ये H plus निकलेगा, कितना निकलेगा, टू करोगे तो टू टाइम निकलेगा। ये दोनों सोडियम यहाँ पे आ जाएंगे, क्यों आ जाएंगे, क्योंकि मैंने इसको दो से बैलेंस किया। अगला है action of zinc dust on phenol. बच्चा ये देखिए, ये क्वेश्चन है, देखो जिंक डस्ट का फिनॉल के ऊपर रिएक्शन होगा तो क्या होगा, देख लीजिएगा, ओके। चलो नेक्स्ट है आईयूपीएसी नेमिंग दिया है, कर लोगे कि नहीं ये आईयूपीएसी नेमिंग। देखो कार्बन है और इसके साथ में तीन सी एस थ्री ग्रुप है, ठीक है। फिर यहाँ पे सी एच है, यहाँ पे ओ एच है और यहाँ पे C two H five है, okay. C two H five को भी मैं एक्सपांड कर देता हूँ, ओके। चलो C H two C H three. अब ध्यान सुनो, यहाँ से भी नंबरिंग करूंगा तो तीन पे अल्कोहल आ रहा है, यहाँ से नंबरिंग करूंगा तो तीन, तीन पे अल्कोहल, लेकिन यहाँ पे और भी अटैचमेंट है, that's why numbering start from here, one two three four five, four five, okay five. Five को क्या बोलते हैं बच्चा, पेंट, पेंट थ्री पे क्या है, ऑल, तो पेंट थ्री ऑल, ठीक है। पेंटेन, और एक, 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 एक मिनट, एक मिनट, एक minute, pentane three ol, pentane three ol, ठीक है। और टू पे आपका क्या है, दो बार मिथाइल है, तो two two di methyl, two two क्या हो जाएगा, डाई मिथाइल, ओके, लिख लीजिएगा, two two di methyl pentane three ol, okay. चलो आप कन्वर्जन पूछा है ethoxy, ethoxy ethane into ethanol, देख लेते हैं, ये भी कन्वर्जन इजी है बच्चा। इथेनॉल से देखो, इथेनॉल से आपको बोला है क्या बनाओ, इथेनॉल से आपको बोला है ethoxy ethane, ethoxy ethane, ethoxy ethane, ठीक है। तो मैंने ये क्वेश्चन अभी आपको बताया, आपको यूज करना है कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर और टेम्परेचर is 413 kelvin, और ये मॉलिक्यूल्स अपने आप को डबल कर लेते हैं, ठीक है। सेम वही डबल मॉलिक्यूल्स देख के लिख दो वहां से, मैं वहीं से देख के लिख ही रहा हूँ, ठीक है। अब बताओ क्या हो जाएगा, फटाफट बताओ, फटाफट बताओ सर, इसका OH और इसका H क्या कर दो, बाहर निकाल दो। भाई ये कौन सा पेन आ गया, ये दोनों आपको बाहर निकाल देना है, ठीक है। एच टू ओ बाहर निकल गया, तो क्या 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 बचा, ये ग्रुप, ये ऑक्सीजन और ये सब आपस में क्या हो जाएंगे, ज्वाइन हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। सबको समझ में आ रहा है कैसे करना है, ओके। तो ये आपका था 27 क्वेश्चंस नंबर, 28 क्वेश्चंस नंबर, ठीक है। चलो कर लोगे अब ये।
Write the structural write the structure formula of the alcohol that result when acetaldehyde react with ये in the presence of dry ether to give product. ये कर सकते हो बच्चा। देखो क्या बोला है आपको, एसिटाल्डिहाइड लेना, फॉर्मूला क्या है एसिटाल्डिहाइड का, याद है C S three C double O H, acetaldehyde is react with what, किसके साथ में रिएक्शन करना है, C S three M G B R के साथ में, ठीक है। आपको मैंने कराया है, क्या बताया कि ये नेगेटिव होता है, ये पॉजिटिव होता है, इन द प्रेजेंस ऑफ क्या बोला है क्वेश्चन में, ड्राई ईथर, मतलब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यूज करना है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पे बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं बच्चा। ये नेगेटिव यहाँ पे चले जाएगा तो ये बना लेगा सी एस थ्री, देखो ये सी एस थ्री यहाँ पे अटैक मारा और जैसे ही अटैक मारता है तो ऑक्सीजन अपने बॉन्ड खींच लेता है, तो ये हो जाएगा नेगेटिव, नेगेटिव क्या कर लेगा, एम जी बी आर को अट्रैक्ट कर लेगा। और लास्ट में क्या बोला है इसको, हाइड्रोलिसिस दो, हाइड्रोलिसिस मतलब एसिड एच टू और एच प्लस। अब बताओ एच प्लस कहाँ चले जाएगा, यहाँ पे एच टू कैसे ब्रेक होगा, एच प्लस और ओ एच माइनस में ना, ठीक है। चलो तो ये आपका हो जाएगा ओ एच, ओके, ऊपर क्या बन जाएगा, ओ एच बन जाएगा, और आपका बाहर क्या निकल जाएगा बताओ, एम जी बी आर और ओ एच, क्योंकि मैग्नीशियम को दो लोग शेयर रहते हैं ज्वाइंट होने के लिए, तो B R O H, O H कहाँ से आया, एच टू ओ में से आया, ठीक है, एच टू एच प्लस और ओ एच माइनस। इजी था। चलो अगला क्वेश्चन है, explain the continuous esterification process for the preparation of diethyl ether. अभी कंटिन्यूअस एक्सट्रैक्शन प्रोसेस बताया था, देख लेना उसको जाके, ठीक है। चलो what is the, how is ethanol prepare from following. आपको इथेनॉल प्रिपेयर करना है, क्या प्रिपेयर करना है, ethanol, that is the formula of ethanol, ठीक है। इथेनॉल प्रिपेयर करना है, किससे प्रिपेयर करना है इथेनॉल, किससे प्रिपेयर करना है, इथेनॉल से, अल्डिहाइड से, सी एस थ्री, एक मिनट, इथेनॉल से, ठीक है। तो आप यहाँ पे यूज क्या कर सकते हो, तो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो अल्डिहाइड से आपको नहीं, हाँ अल्डिहाइड से आपको अल्कोहल बनाना है, क्या बनाना है, अल्डिहाइड से अल्कोहल। तो आप लगा दो रिड्यूसिंग एजेंट्स, निकेल लगा दो, पीटी लगा दो, पीडी लगा दो, ये सब रिएक्शंस में हाइड्रोजन दे देंगे। मैं यहाँ पे हाइड्रोजन लिख देता हूँ। अब ये दो हाइड्रोजन, तो एक हाइड्रोजन यहाँ जाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ जाएगा, आपका क्या बन जाएगा, अल्कोहल, ठीक है। अरे एक हाइड्रोजन यहाँ लगा दो और एक हाइड्रोजन यहाँ लगा दो। रिड्यूस, रिड्यूसिंग एजेंट्स क्या करते हैं आपको पता है, जो कार्बोनिल कंपाउंड होता है ना, इसको कन्वर्ट कर देते हैं सी एस टू ओ एच में। देखो ये दो एस तो इसके पास रहते ही हैं, ये कार्बोनिल कंपाउंड है, तो सी एस टू और यहाँ पे क्या लग जाता है, ओ एच। किसमें कन्वर्ट कर देते हैं ये इसको, सी एस टू ओ एच में, ठीक है। कार्बोनिल कंपाउंड को अगर सी एस टू ओ एच में कन्वर्ट करना है तो क्या यूज करोगे, रिड्यूसिंग एजेंट्स। क्या यूज करोगे, रिड्यूसिंग एजेंट्स।
ठीक है, याद रहेगा सबको। क्या यूज करोगे? रिड्यूसिंग एजेंट्स। बहुत सारे रिड्यूसिंग एजेंट बताए, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड भी यूज करते हो हाइड्रोनियम आयन के साथ में, पीटी, पीटी, एच टू, निकल, तो ये सब रिएक्शन में हाइड्रोजन देंगे और यही हाइड्रोजन इस कार्बोनिल कंपाउंड को क्या कर देते हैं बच्चा, ब्रेक कर देते हैं, कार्बोनिल कंपाउंड को सी एस टू ओ एच में कन्वर्ट कर देते हैं। नेक्स्ट है डबल बॉन्ड से, डबल बॉन्ड से आपको क्या बनाना है, ये बनाना है, ये, अ, इथेनॉल। एक ही जगह लिखता हूँ इथेनॉल क्योंकि वही तो कन्वर्जन ही है बार बार। तो चलो आप यूज करोगे, देखो आप यूज करोगे कॉन्सेंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर, ठीक है। एच टू एस ओ फोर कैसे ब्रेक होता है बताओ, चलो फटाफट बताओ। एच टू एस ओ फोर break होगा एस ओ थ्री एच में और ओ एच माइनस में, ठीक है। अब देखो ये यहाँ पे अटैक करेगा, ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। एच टू एस ओ फोर देखो इस टाइम कैसे ब्रेक होगा, ये ब्रेक होगा एच प्लस में और एस ओ थ्री एच माइनस में, ठीक है, O S O three H minus में। अब देखो ये O S O three H यहाँ पे अटैक करेगा और ये बॉन्ड यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस, माइनस किसको अट्रैक्ट कर लेगा, प्लस को, ठीक है। तो पहला स्टेप देखो C S three C H two O S O three H. आप बोलोगे सर ये सी एस टू था तो सी एस थ्री कैसे बन गया, तो मैंने क्या बोला, ये यहाँ पे अटैक करे कार्बन की वैलेंसी पांच हो जाएगी, देखो दो दो चार, एक और आके बॉन्ड बनाएगा पांच, तो तुरंत ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस, माइनस इस एच को क्या कर लेगा, खींच लेगा, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, अब आपको यूज करना है एच टू ओ। क्या यूज करना है, हाइड्रोलिसिस कर देना है, like H two O, H plus और O H minus. H two में यही होता है, एच प्लस और ओ एच माइनस, तो ये एच प्लस यहाँ पे आ जाएगा, तो देखो ये आपका बन जाएगा अल्कोहल और ये H two S O four, H two S O four वापस से बाहर निकल जाएगा, ठीक है। क्लियर है, कर लेना इसको, पहले एच टू एस ओ फोर बाद में एच टू ओ के साथ में रिएक्शंस, ओके। नेक्स्ट है, अ, ब्रोमोमीथेन, ब्रोमोइथेन से C S three C S two B R, ठीक है। ब्रोमोइथेन से आपको क्या बनाना है, इथेनॉल बनाना है, तो आप यूज कर लो एन ए ओ एच, और वो एन ए ओ एच कैसा रहेगा, एक्वस रहेगा। ओ एच यहाँ पे आया और एन ए बी आर आपका क्या हो जाएगा, बाहर, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे C S three C S two O H plus N A B R आपका क्या हो जाएगा, बाहर, ओ एच तो बन गया ना, ठीक है, इथेनॉल। कैसा लग रहा है बच्चों, ये मार्च ट्वेंटी में आया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है। चलो अगला है convert the following chlorobenzene to phenol. ये भी आपको करा के दिया हूं मैं, करा के दिया हूं कि नहीं दिया हूं बताओ, याद है कि भूल गए यार, मैं मेहनत कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। वीडियोस अच्छे लगते हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में आपका हाँ या ना लिख दीजिए करिएगा। ये देखो क्लोरोबेंजीन टू फिनॉल, देख लेना, ये पेज नंबर है दस पे। और दूसरा है, अ, और क्या बोला है? नेक्स्ट देख रहे हो कितना सॉल्व करा दिया यार, थोड़ा तो मेहनत का फल दो। ओके चलो। क्लोरोबेंजीन टू फिनॉल देख लिया, फिर क्या है? इथेनल टू इथेनॉल, ये तो अभी कराया, ये देखो इथेनल टू इथेनॉल, ये भी कर लेना। और लास्ट क्या कराया है? आइडोमीथेन टू मिथॉक्सी इथेन, ये आपका है वर्ज रिएक्शन, अरे विलियमसन सिंथेसिस, ये भी करा दिया है। आइडोमीथेन, आइडोमीथेन, ये आइडोमीथेन से क्या बनाना है? मिथॉक्सी मीथेन, मिथॉक्सी मीथेन। चलो कुछ नहीं करना, आर एक्स प्लस रोना लगा देना है। क्या लगा देना है? रोना, रोना, ठीक है। ये एन ए आई बाहर और ये आपका बाहर, तो ये फॉर्मूला है रोना, ठीक है। रोना जिस हिसाब से मुझे यहाँ पे कार्बन चाहिए रहते उस हिसाब से मैं इस आर के जगह पे कार्बन लेता हूँ। ओके, एक कार्बन चाहिए तो मैं एक कार्बन डाल रहा हूँ, दो चाहिए रहेगा तो दो, ठीक है। चलो अगला देखते हैं। Write the chemical reaction of the following. बच्चा ये कराया था ना हॉट एच आई के साथ में, मिथॉक्सी इथेन, देखो ये हो गया आपका मिथॉक्सी और ये हो गया आपका इथेन। अभी आपको कराया था क्या, अगर आप हॉट लेते हो, हॉट गर्मी होनी चाहिए, गर्मी गर्मी एकदम मजेदार गर्मी होनी चाहिए, ठीक है। चलो अगर आप हॉट लेते हो तो आपको कितना लेना पड़ेगा, two H I, two H I. तो टू एच आई क्या करता है, सी एस थ्री आई बनाता है, प्लस इसको भी आयोडीन में कन्वर्ट कर देता है, like C S three C S two, ये भी आपका किसमें हो जाएगा, आयोडीन में। और दो जो हाइड्रोजन है ये एच टू ओ के साथ, ओ के साथ में क्या बनाते हैं, एच टू ओ। क्लियर? अब दोबारा नहीं बताऊंगा ये रिएक्शंस। अब नेक्स्ट है, अगर आप इसको रिएक्शंस कराते हो पीसीएल थ्री के साथ में, देख लो ये नया है तो बताऊंगा मैं, ठीक है, नया है तो बताऊंगा, नहीं नहीं नया रहता तो नहीं बताता। ओके, आ, चलो पीसीएल थ्री नहीं पीसीएल फाइव है बच्चा, पीसीएल फाइव। तो देखो क्या हो जाएगा, आ, ये ब्रेक हो जाएगा, ये पूरा ब्रेक हो जाएगा, तो सी एस थ्री प्लस में और ये भी प्लस में ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही ध्यान से देखिएगा, देखो पांच क्लोरीन है तो एक बनाएगा आपका C S three C L, ठीक है, एक बनाएगा आपका C S three C S two C L, ठीक है, ये दो बना लिए। और लास्ट में आपका बनेगा P O C L three, क्या बनाएगा, P O P O C L three. मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर आप P C L three U P C L five use करते हो तो इसके साथ में एक क्लोरीन जाएगा, इसके साथ में क्लोरीन जाएगा, बिकॉज ये आपका ब्रेक होगा सी एस थ्री प्लस में, ये कैसे ब्रेक होगा, C S two C S three plus में, और ये ऑक्सीजन आपका माइनस, तो माइनस वाला ऑक्सीजन तो बाद में देखता हूं क्या करना है, प्लस ये प्लस वाला क्लोरीन के साथ में रिएक्शन, प्लस वाला क्लोरीन के साथ में रिएक्शन, उसके बाद में जो आपका क्या बचा, ये P O C L three that is phosphorus oxychloride.
Phosphorus oxy chloride, chloride, ठीक है। थक जा रहा हूं यार पढ़ा पढ़ा के, काफी बड़ा है ये। आप उठ के चले तो नहीं ना गए, ठीक है। आपको ये मेरे साथ ही कंटिन्यू, कंटिन्यू वे में वॉच करना है, ठीक है, तभी आप इस चैप्टर पे आपकी पकड़ना मजबूत कर पाओगे, ठीक है। जैसे एक टीचर मेहनत करता है, उस बच्चे को तो डबल मेहनत करना चाहिए, ठीक है। चलो, and the last one is what, dilute H two S O four. चलो ये भी कर देते हैं। अगर आप dilute H two S O four use करते हो, so what you will get here, ये रहा मेरे पास methoxy ethane and I am going to use here what, dilute H two S O four. Dilute H two S O four में क्या होता है पता है, एच प्लस होते हैं और डाइल्यूट है तो उसमें पानी रहेगा कि नहीं रहेगा। ये देखो एच टू एस ओ फोर का एच प्लस हो गया और ये वाटर हो गया, डाइल्यूट बोला, डाइल्यूट लो बच्चा, डाइल्यूट, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, एच प्लस और ओ एच माइनस होते हैं। अब ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो क्या हो जाएगा। हमेशा हमेशा आप क्या करोगे, ये वाला ये बॉन्ड ब्रेक कर दोगे। अगर आप ये बॉन्ड को ब्रेक करते हो, ठीक है, अगर आप ये बॉन्ड को ब्रेक करते हो तो आपको पता है, आपको पता है ये आपका हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा आपका माइनस, ठीक है। प्लस वाला माइनस को खींचेगा और माइनस वाला प्लस को खींचेगा, मतलब टू टाइम आपके क्या बन जाएँगे, अल्कोहल। दो टाइम आपके क्या बन जाएगा, अल्कोहल। तो ध्यान से सुनना, ये बहुत ही मुझे लग रहा है ट्रिकी क्वेश्चन है, ये भी ट्रिकी क्वेश्चन है बच्चा, ये भी ट्रिकी क्वेश्चन है। Again you will get the one tricky question. छोटा कैसे हो गया? हम्म, again you will get one another tricky questions कि when dilute H2SO4 react with what, methoxymethane, uh, methoxyethane, तो ये ब्रेक करोगे, लाइक एच टू एस ओ फोर लोगे तो H plus ion और डाइल्यूट है तो एच टू ओ, ठीक है, और H two H plus में ब्रेक होगा, ओ एच माइनस में, तो ये बॉन्ड ब्रेक करोगे, ये प्लस में टूटेगा, ये माइनस में टूटेगा, प्लस वाला माइनस के साथ, माइनस वाला प्लस के साथ में, two time, two time alcohol form होगा। देख लेना अपने हिसाब से, ओके। चलो ये आया था मार्च 22 में, अच्छे क्वेश्चंस आए थे मार्च 22 में। नेक्स्ट है write the name of the reaction during conversion of phenol to salicylic acids, Kolbe's reaction. मैं नाम भी लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, कोल्बेज रिएक्शन। देख लोगे क्या आप लोग की करा के दूं मैं, कोल्बेज रिएक्शन देख लोगे। कोल्बेज रिएक्शन में यूज करते हैं सोडियम फिनॉक्साइड। क्या यूज करते हैं बच्चा? Sodium phenoxide. Sodium phenoxide का रिएक्शन होता है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में। किसके साथ में रिएक्शन होता है? कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में। अभी कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे अटैक करता है तो वहां से H निकलता है। क्या निकलता है वहां से? H। देखो ये कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे अटैक करता है तो यहाँ से H निकलता है। वो H इस वो H जो निकलता है वो इस ऑक्सीजन के पास चले जाता है और यहाँ से जो Na रहता है वो इस यहाँ पे आ जाता है, मतलब इंटरशिफ्टिंग होता है। बहुत ही ध्यान से सुनना, कार्बन डाइऑक्साइड अटैक मारा, H निकला, H ये ऑक्सीजन ले लिया, Na release किया, Na कौन ले लिया, ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियो, अ, जो ऑक्सीजन है वो ले लिया। अब, अब आपको, अ, सैलिसिलिक एसिड बनाना है, तो बच्चा अगर आपको सैलिसिलिक एसिड का फॉर्मूला नहीं याद है तो बात ही खत्म हो जाएगी वहां पे। देखो ये होता है salicylic acid, phenol containing C double O H, इसी को क्या बोलते हैं salicylic acid, phenol containing C double O H, इसी को क्या बोलते हैं सैलिसिलिक एसिड। ओके चलो, अब इस Na की जगह पे H चाहिए, Na की जगह पे H चाहिए, क्या याद कराया हूं, कोई भी एसिडिक कंडीशन याद कराया हूं कि नहीं, यूज कर लो dilute HCl, H three O plus ion, कुछ भी यूज कर लो। तो ये NaCl बाहर और ये H इस ऑक्सीजन के बाजू में, ठीक है। ये तो कई बार बता दिया हूं कि अगर Na को हटा के H है तो ये कर सकते हो। So this is the Kolbe's reaction, that is sodium phenoxide. क्या बोलते हैं इसको, सोडियम फिनॉक्साइड, सोडियम फिनॉक्साइड, इसको बोलते हैं salicylic acid, salicylic acids. Okay, मजे की बात यह है कि ये रिएक्शंस कोल्बेज रिएक्शन था और ऐसा लिख के दिया था कि बच्चों को कंफ्यूज कर दूं, ये 2022 में आया था, जुलाई 2022 में। ओके, मजा आ रहा है, कैसा लग रहा है रिएक्शंस बच्चों बता दो फटाफट कमेंट बॉक्स में बता दो। और अगर अच्छा लग रहा होगा ना तो प्लीज यार बच्चों के, बच्चों जो भी हो <laughs> जो भी देख रहे हो अ, अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर करना, ठीक है। चलो, अ, कोल्बेज रिएक्शंस हो गया हमारा ये। ओके, और यहाँ पे आएगा 398 केल्विन टेम्परेचर और 6 एटमॉस्फेरिक प्रेशर, इसको देख लीजिएगा, ठीक है, देख लीजिएगा। नेक्स्ट है write the balance chemical equation of the following on carbolic acid. अगर आप कार्बोलिक एसिड के ऊपर बी आर टू वाटर का रिएक्शंस कराते हो, बच्चा बहुत बार बता दिया हूं, अगर आप कार्बोलिक एसिड्स के ऊपर, ये कार्बोलिक एसिड है और B R two water, water लेते हो तो यहाँ पे भी बी आर आएगा, यहाँ पे भी बी आर आएगा, यहाँ पे भी बी आर आ जाएगा, और जो तीन एच निकलेंगे वो दूसरे बी आर के साथ में क्या बनाएंगे, three H B R. Concentrated H N O three use करोगे तो क्या होगा, अगर आप फिनॉल के ऊपर, फिनॉल के ऊपर concentrated H N O three use करोगे तो क्या होगा, आपको लेना पड़ेगा concentrated H two S O four. ये अभी बताया हूं इसलिए फास्ट करा रहा हूं, ठीक है। क्या हो जाएगा, एन ओ टू प्लस में ब्रेक होगा और एच ओ एच माइनस में, ये तीन मॉलिक्यूल्स होगा। देखो एक एन ओ टू यहाँ पे जाएगा, दूसरा एन ओ टू यहाँ पे जाएगा, तीसरा एन ओ टू यहाँ पे। पिक्रिक एसिड बताया था ना, picric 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 acid, ठीक है। एच निकलेंगे थ्री ओ एच टू ओ बाहर, ठीक है, कराया हूं, आप देख लेना जाके। नेक्स्ट है what happen when primary secondary and tertiary passes over the hot copper metal, ठीक है। देखो ये है गया हमारा प्राइमरी अल्कोहल, ठीक है, ये हो गया हमारा सेकेंडरी अल्कोहल। सेकेंडरी क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये जो कार्बन, जिस कार्बन को कनेक्ट है उसको दो दो कार्बन का कनेक्शन है। ये हो गया हमारा टर्शरी अल्कोहल। अगर आप यहाँ पे लेते हो कॉपर और 573 केल्विन टेम्परेचर, सबके एरो पे वही लिख लेना, तो क्या होता है, तो जो आपका प्राइमरी अल्कोहल है बच्चा वो कन्वर्ट हो जाता है आपका एल्डिहाइड्स में। किसमें कन्वर्ट हो जाता है, एल्डिहाइड में। कार्बोक्सिलिक एसिड मत बना देना, ठीक है। दूसरा, अगर आप यहाँ पे सेम वही यूज करते हो तो जो आपका सेकेंडरी अल्कोहल है वो आपका कन्वर्ट हो जाएगा कीटोन्स में। ये कराया हूँ ना अभी, ठीक है। एच ओ एच, ये, ये शिफ्टिंग होता है, यहाँ पे बॉन्ड शिफ्टिंग होता है, और ये एच टू यहाँ से निकल जाता है, वहां से एच टू निकल जाता है, ठीक है, हाइड्रोजन गैस निकल जाती है, ओके। और टर्शरी यूज करोगे तो ध्यान से सुनना, इसका ओ एच और की तो इसका एच निकालोगे तो एच टू बाहर, तो यहाँ पे डबल बॉन्ड आएगा, इसका ओ एच और इसका एच निकालोगे तो यहाँ पे डबल बॉन्ड आएगा, क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया कि अगर एक कार्बन को लॉस होता है, एडजेसेंट को भी लॉस होता है, तो तुरंत डबल बॉन्ड। मैंने इसका ओ एच और इसका एच निकाला तो डबल बॉन्ड उन्हीं दोनों के बीच में क्या होगा बच्चा, जनरेट होगा, ठीक है। देखो डबल बॉन्ड इन दोनों के बीच में लगा दिया, यहाँ पे तीन था एच तो अभी दो हो गया, ठीक है। तो एक आपका अनसैचुरेटेड ग्रुप बन जाएगा, एक कीटोन बन जाएगा, या आपका एल्डिहाइड्स बन जाएगा, ठीक है। तीनों लिख लीजिएगा, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी पे जब आप हॉट कॉपर मेटल आयरन को ओवर पास करते हो तो क्या मिलेगा। अगला है write the chemical reaction of the following conversion acetic acid into ethyl alcohol. Acetic acid का फॉर्मूला बताओ, C S three C double O H, आप लोग नहीं बताए, ओके। और, अ, इथाइल अल्कोहल का फॉर्मूला बताओ, C S three C S two O H, ठीक है। कुछ नहीं करना है बच्चा, ये सब निकालना है यहाँ से, और कार्बोनिल को सी एस टू ओ एच में कन्वर्ट करना है तो आपको रिड्यूसिंग एजेंट्स लगाना है, और यहाँ पे निकल वगैरह मत लगा देना, कभी भी कार्बोक्सिलिक एसिड के प्रेजेंस में लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड और हाइड्रोनियम आयन ही लगाना। तो ये लोग यहाँ पे बहुत सारा हाइड्रोजन दे देंगे, ओके। तो देखो ये एच टू ओ में निकल जाएगा और इसका क्या हो जाएगा, इसका आपका कन्वर्जन हो जाएगा सी एस टू ओ एच में, ठीक है। मतलब ये हाइड्रोजन यहाँ दे देगा, यहाँ दे देगा, यहाँ दे देगा, और ये तो आपका सी एस टू ओ एच में क्या हो जाएगा, निकल जाएगा, ठीक है। क्लियर है कि एक बार और बताऊं सर, एक बार और बता दो, ओके। चलो देखो ये बहुत सारा हाइड्रोजन देगा तो ये एच टू में यहाँ से निकल गया, मिटा देता हूं इसको, ठीक है। अब मैंने आपको पढ़ाया है कभी भी हाइड्रोजन यूज होगा तो कार्बोनिल कंपाउंड आपका किसमें कन्वर्ट हो जाता है, कार्बोनिल कंपाउंड आपका कन्वर्ट हो जाता है सी एस टू ओ एच में। कैसे कन्वर्ट होगा देखो, हाइड्रोजन लगेगा यहाँ, यहाँ से बहुत सारे हाइड्रोजन आएंगे, यहाँ लग जाएगा, बाद में यहाँ हाइड्रोजन लग जाएगा, तो C H two O H, okay. Convert the following ethyl alcohol into ethyl acetate, phenol into benzene. बहुत इजी बच्चा, आप ये कर सकते हो, ओके।
कर सकते हो या नहीं कर सकते हो? देखिए चलो मैं बताता हूँ। Ethyl alcohol into ethyl acetate, ये आपका एस्ट्रिफिकेशन है, बताता हूँ। C S three C H two O H और हम रिएक्ट करेंगे कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ में। एस्ट्रिफिकेशन देखिए ना, alcohol is react with what, carboxylic alcohol is react with acid anhydride, alcohol is react with what, acyl chloride. ये तीनों एस्ट्रिफिकेशन के रिएक्शन और इसमें आपके एस्टर बनते हैं। क्या बनते हैं? एस्टर। तो ध्यान से सुनो क्या हो जाएगा, ये रिवर्सिबल कंडीशन के रिएक्शन हो तो उसमें एसिडिक कंडीशन यूज करते हैं, ठीक है। क्या हो जाएगा देखो, ये एच टू ओ आपके बाहर निकल जाएँगे और क्या बचा यहाँ पे, C S three C H two O C double bond O C S three, ठीक है, यही बचा। तो ये हो गया ethyl acetate, C S three C double O ethyl acetate, ठीक है, क्लियर है। चलो दूसरा क्या बोला है, फिनॉल इनटू बेंजीन, ये तो बच्चा अभी बताया था, फिनॉल से बेंजीन बनाना है, जिंक डस्ट यूज करोगे, जेड एन ओ बाहर benzene. Diethyl ether into ethyl chloride, देखो डाईइथाइल ईथर, ये ड्राई इथाइल ईथर से हमें क्या बनाना है, डाईइथाइल ईथर से हमें बनाना है ethyl chloride, C two H five C L, ठीक है। कुछ नहीं करना है आपको, यूज करना है P C L five, P C L five use किया, C two H five C L में बाहर निकला, सी टू एच मतलब ये बॉन्ड टूट जाता है, देखो ये निकल जाता है सी टू एच फाइव, एक minute, C two H five plus में टूटेगा और ये भी टूटेगा C two H five plus में, तो ये क्लोरीन को लेके चले जाएगा, ये क्लोरीन को लेके चले जाएगा, तो दो C two H five C L बनेगा, प्लस पी ओ तीन सी एल बचा है, P O C L three phosphorus oxychloride, तो दो बार C two H five C L क्या हो जाएगा बाहर। ये आपके तेईस में पूछे गए क्वेश्चन है बच्चा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे ये सब, ठीक है। चलो पीसीएल फाइव वाला रिएक्शन ईथर के साथ में देख लेना। अगला है write the Dow process for preparation of phenol, Dow process preparation of phenol, chlorobenzene to phenol बनाना है, क्लोरोबेंजीन टू फिनॉल जाके देख लेना, वो पेज नंबर शायद दस पे। And, uh, write the action of bromine water on phenol. बच्चा कितनी बार बताऊँ, ब्रोमीन वाटर यूज करोगे तो ऑर्थो पैरा ऑर्थो पे सब जगह ब्रोमीन आ जाएगा, ठीक है, अब नहीं बताऊँगा ये, आप कुछ तो आपके लिए भी तो छोड़ू। Prepare the following using methyl magnesium iodide, prepare the following, methyl magnesium iodide का यूज करना है आपको। चलो methyl magnesium iodide Grignard reagent है, इसको यूज करना है और क्या बनाना है आपको, इथेनॉल बनाना है, C S three C S two O H, ethanol बनाना है, ये बनाना है मुझे, ठीक है। चलो करता हूँ, कैसे बनता है देखते हैं। देखो हम पहले में यूज करेंगे फॉर्मल्डिहाइड्स, क्या यूज करेंगे, फॉर्मल्डिहाइड्स। फॉर्मल्डिहाइड का फॉर्मूला याद है, मीथेनॉल को बोलते हैं फॉर्मल्डिहाइड, देखो फॉर्मल्डिहाइड, ठीक है, ये नेगेटिव है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में पता है ये नेगेटिव होता है और ये पॉजिटिव होता है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट पता रहेगा ना, in the presence of what, dry ether, ड्राई ईथर्स, ठीक है। ये यहाँ चले जाएगा तो यहाँ पे हो जाएगा C S three H H और ये ऑक्सीजन हो जाएगा माइनस। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे अटैक मारेगा, कार्बन की वैलेंसी पाँच हो जाएगी, एक दो तीन चार, और यह अटैक हुआ पाँच, तो ऑक्सीजन तुरंत ये इलेक्ट्रॉन को खींचेगा अपने साइड, ये माइनस माइनस किसको अट्रैक्ट कर लेगा, इस एम जी आई को। अगेन एच प्लस और एच टू ओ से रिएक्शंस कराओगे, एच टू में क्या होता है, एच प्लस और O H minus, H plus यहाँ पे आ जाएगा, तो ठीक है, तो आपका क्या बन जाएगा, देखो C S three C H two और ये ओ एच प्लस आपका देखो ये M G I O H बाहर, ये जो ओ एच है ना ये मैग्नीशियम प्लस के साथ में जाएगा, magnesium plus O H minus, okay. चलो अब ये प्रोपेन टू ऑल कैसे बनाओगे, मैं आपको लिख के दे रहा हूं, लेकिन आपको ये करना है, खुद से करना है। ये लिख लो, एसिटाल्डिहाइड यूज कर लो, इसके साथ में आपका बन जाएगा, और two methyl propane two ol ketone use कर लो, इसके साथ में बन जाएगा। नहीं बताऊँगा ये, आपको करना है। नेक्स्ट, ठीक है, ये रिएक्शन अच्छा है। Preparation of diethyl ether ethyl cyanide from ethyl bromide. चलो इथाइल ब्रोमाइड से ना डाई इथाइल ईथर बनाना है, इथाइल ब्रोमाइड से क्या बनाना है, डाईइथाइल ईथर्स, डाईइथाइल ईथर। तो आर एक्स प्लस रोना लगा दो भाई, रोना लगाओगे तभी काम होगा। ओके, एन ए बी आर बाहर, C two H five O C two H five बन गया। विलियमसन सिंथेसिस याद रखना, विलियमसन सिंथेसिस के ऊपर तो कई क्वेश्चन देख रहा हूँ यार, और ब्रोमीन वाटर के ऊपर भी कई क्वेश्चन देख रहा हूँ, मतलब अच्छे से करना, ये 2024 के क्वेश्चन से ये सब बच्चा। ओके, दूसरा बोला है इथाइल साइनाइड से इथाइल ब्रोमाइड बनाना, सॉरी इथाइल ब्रोमाइड से इथाइल साइनाइड बनाना है। ये मेरे पास है इथाइल ब्रोमाइड से मैं क्या यूज कर लूंगा, केसीएन अल्कोहलिक, ठीक है, ये साइनाइड यहाँ पे चले जाएगा, C two H five C N plus K B R आपका बाहर। ओके, हीट करते हैं इसको, इजी था, था। ब्रोमाइड से साइनाइड लाना है तो केसीएन। ये जबरदस्त क्वेश्चन दिया एक, मजा आएगा इसको करने में। ये ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, देख C S three C H two O H लिया है और यहाँ पे यूज किया रेड फॉस्फोरस, फॉस्फोरस को रेड किया है, लाइक रेड फॉस्फोरस ही होता है, और बी are to, ठीक है, बी are to use किया है। ध्यान से सुनो, बी are to क्या होगा पता है, एक ब्रोमीन यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे बना देगा C S three C H two B R, ठीक है। अब इसमें यूज करना है केसीएन, और वो भी अल्कोहलिक केसीएन होना चाहिए। कैसा है केसीएन होना चाहिए, केसीएन अल्कोहलिक। तो बताओ, ये आप ही बता सकते हो, अभी ऊपर ही कराया हूँ, ठीक है। साइनाइड यहाँ पे आ जाएगा C S three C H two C N, ठीक है, के बी आर बाहर। और लास्ट में आपको यूज करना है लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड। क्या यूज करना है, लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड। बताओ ये अमाइंस चैप्टर का है, लेकिन ये आपको आना चाहिए। देखो जैसे आप लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड यूज करोगे तो ये साइनाइड जो है ना, साइनाइड में ट्रिपल बॉन्ड होता है, सी ट्रिपल बॉन्ड एन होता है, तो ये सारा बॉन्ड टूटते जाएगा, मतलब ये बॉन्ड टूटेगा यहाँ पे एक एच, यहाँ पे एक एच, ये बॉन्ड टूटेगा यहाँ पे एक एच, यहाँ पे एक एच, ठीक है, ठीक है। ये लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड ना, ये रिएक्शन में हाइड्रोजन देते हैं, पर यहाँ पे हाइड्रोजन कहाँ देंगे? देखो तीन बॉन्ड है साइनाइड के अंदर, तो एक बॉन्ड तोड़ो, एक बॉन्ड तोड़ोगे, इसको लॉस हुआ, इसको लॉस हुआ, तो दोनों जगह एक एक एच दो। दूसरा बॉन्ड तोड़ो, इसको लॉस हुआ, इसको लॉस हुआ, दोनों जगह क्या दे दो, एच एस दे दो, ठीक है। तो देखो क्या बन जाएगा, C S three C S two. अब ध्यान से सुनो, वो दोनों का क्या हुआ, देखो कन्वर्ट हो गया C S two N H two में, like ethyl amine, amine chapter में से आ गया क्या क्या ये, ठीक है, लेकिन कर लेना, इजी है। और ये आपका मार्च 24 में आया था, मतलब पिछली बार ही आया था, ये पिछली बार का क्वेश्चन से पता क्या ट्रिकी क्वेश्चन दिया है उसने, ठीक है। लेकिन मैंने क्या बोला था, मेरे साथ सॉल्व करोगे तो चीजें बहुत ही आसान हो जाएँगी आपके लिए। 39 and this is the last question for this. And बच्चा ये वीडियोस प्लीज शेयर करिएगा, मजा आता है, क्योंकि देखो काफी टाइम से मैं खड़ा हूं यहाँ पे, ओके। चलो, convert the following acetaldehyde to isopropyl alcohol, ठीक है, and cumene to phenol, anisole to phenol. Third वाला कराता हूं, बाकी सब कराया हूं। एसिटाल्डिहाइड टू आइसोप्रोपाइल अल्कोहल ना, ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का थर्ड वाला है, सेकंड वाला है, ये देखो ये वाला क्वेश्चन है, कहाँ गया यार, आजा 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 रे आजा रे ओ मेरे भाई, कहाँ गया? हाँ ये देखो, ये सेकंड वाला क्वेश्चंस करोगे ना तो देखो आपको यहाँ पे मिल रहा है, अ, ये, अ, ये वाला एसिटाल्डिहाइड से ये आपको मिल जाएगा, ओके, प्रोपेन टू ऑल, ठीक है, एसिटाल्डिहाइड टू आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, वही propane two ol, cumene to phenol अभी कराया था, एंड एनिसोल टू फिनॉल ये मैं कराता हूँ। देखो ये एनिसोल का स्ट्रक्चर से आप रिएक्शंस करोगे एच आई के साथ में, ठीक है। अब देखो ये बॉन्ड जल्दी नहीं टूटेगा, क्योंकि ना, क्योंकि बच्चा ये जो बॉन्ड है ना, ये वाला, ये, अ, रिंग और इस, अ, ओ के बीच का जो बॉन्ड है, रिंग और ओ के बीच का, ये ना काफी छोटा बॉन्ड होता है। छोटा बॉन्ड मतलब ये काफी खींच के रखते हैं, तो that's why ये बॉन्ड ब्रेक करना बहुत ही मुश्किल है। पर इन दोनों के बीच का ना बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, इन दोनों के बीच का क्या हो जाएगा, बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। चलो देख, दिखाता हूँ कैसे ब्रेक होगा। ये ब्रेक होगा ओ माइनस में, सी एस थ्री प्लस में। एच आई कैसे ब्रेक होगा, एच प्लस में, ओ एच माइनस। बताओ माइनस वाला किसको खींचेगा, प्लस वाले को, तो एक आपका क्या बन जाएगा, फेनॉल। ये क्या बन जाएगा आपका, phenol plus C S three plus किसको अट्रैक्ट करेगा, ओ एच माइनस को, तो ये हो जाएगा methyl alcohol, phenol plus methyl alcohol, okay.
तो बच्चे ये अल्कोहल फिनॉल का दूसरा सेशन जो चैप्टर वाइज में प्रीवियस ईयर सॉल्व करा रहा हूँ बहुत ही मजेदार तरीके से, तो ये दूसरा था, ये सेशन मैंने खत्म किया है। आप अल्डिहाइड कीटोन के भी इस पे वीडियोस देख सकते हैं। तो कैसा लग रहा है वीडियोस प्लीज अपने दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। And thank you for watching this video and please do subscribe A to Z practicals. Thank you.